M S G मेरा यार है, मौसम में बहार है जब तेरा ही दीदार है, क्यों देखूं मैं इधर उधर जब मस्ताना मेरा यार है। M S G में जानकर बहुत खुशी होगी कि आज Dera Sacha Sauda के संस्थापक शाह मस्ताना जी महाराज का एक सौ इकतीसवां पावन अवतार दिवस मना रहे हैं पूरी समूची दुनिया में। बेपरवाह शाह मस्ताना जी महाराज ने उन्नीस सौ अड़तालीस में Dera Sacha Sauda की स्थापना की। कुछ लोगों से शुरू हुआ ये कारवां आज छह करोड़ से भी ज्यादा के लोगों का परिवार बन चुका है। बेपरवाह जी ने ना जाने कितने लोगों का नशा छुड़वाया, उनको नाम नाम से जोड़कर उनका जीवन स्वर्ग बना दिया है। और आज मैं आप पूज्य पिताजी से अनुमति चाहता हूं कि इस सांस्कृतिक और कल्चर प्रोग्राम को शुरू करने की अनुमति पूज्य पिताजी से चाहते हैं।
जी। तो सबसे पहले जो लोग सामने बैठे हैं हमारे लाइव, उनकी थोड़ी सी हाजिरी लगा दें, उसके बाद आप शुरू करें। भारत में, पूरे भारत में, पूरे वर्ल्ड में यूट्यूब के माध्यम से लाखों लोग, करोड़ों लोग जुड़े हुए हैं, पर ज़्यादा लोग यहाँ पे हैं। शास्त्राम जी धाम सिरसा हरियाणा, पंजाब, राजस्थान, दिल्ली, यूपी, महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश, गोवा, हिमाचल प्रदेश, गुजरात, बिहार, पश्चिम बंगाल, छत्तीसगढ़, उत्तराखंड, कर्नाटक, मैसूर। विदेशों में ज़्यादा लोग यहाँ बैठे हैं, Canada, America, Hong Kong, Oman, Austria, Cyprus, Singapore, Italy, Germany, Philippines, Australia, New Zealand, Sweden, Nepal, Malaysia, England, Saudi Arab, Zambia, Kuwait, U A E, Dubai, France, Abu Dhabi, Portugal, Spain, Japan, Mauritius, Bahrain आदि देशों में लाखों की तादाद में साथ संगत करोड़ों की तादाद में जुड़ी और जूम के माध्यम से पाँच सौ से ज्यादा जगहों से लोग हमें दिख रहे हैं। पूरे वर्ल्ड में पाँच सौ से ज्यादा जगहों से स्क्रीनें, हालांकि तीन लगा दी, लेकिन हमें लगता है ये कुछ कितने लोग आते हैं एक बार में, एक बार में तीन तीन बड़ी बड़ी स्क्रीन है, एक ऊपर है छोटी, ये दो बहुत बड़ी हैं, तो इसमें लगभग डेढ़ सौ लोग एक बार में या एक सौ चौवालीस लोग आ रहे हैं, तो आप जुड़े हैं पाँच सौ, तो ये चल ही रही है नंबर बाईस बारी बारी। तो बहुत बहुत आशीर्वाद और साईं मस्ताना जी महाराज की बहुत बहुत बधाइयां, मालिक खुशियां दे। तो आज प्रोग्राम है <clears throat> जी बेटा, आरती लिए बैठी हैं बेटियां, बहुत जगह जगहों पे विदेशों में भी साथ संगत बैठी हुई है, कहीं पे ज्यादा है कहीं कम है, अपने अपने परिवार से भी बैठे हैं, तो सबको आशीर्वाद, सबको। और भारत में तो बहुत जगहों पे बहुत ज्यादा है, साफ नजर आ रहे हैं, और राजस्थान में भी नजर आ रहे हैं, पगड़ियां नजर आ रही हैं उनकी, और गुजरात में हैं, हिमाचल में हैं, हर जगह, क्योंकि पहनावे से कहीं पहचान आ जाती है, और ऐसे विदेशों में भी बहुत साथ संगत है। सबको आशीर्वाद। तो अब अपना प्रोग्राम आप शुरू कीजिए। हाँ जी।
धन सदगुरु तेरे ही आसरा।
सबके दिल की आवाज से शुरू करना चाहूंगा। जब महबूब इतना खूबसूरत हो और उसकी आंखें इतनी मदहोश हों तो होश में कौन रहेगा। आपके दिल की आवाज मैं बोल देता हूं, है तो सबकी आवाज। हर सुबह हर शाम आ रहा है, आ रहा है ना? हर सुबह हर शाम आ रहा है, जुबां पे बस तेरा नाम आ रहा है। यूं ही सामने बैठे रहो और देखते रहे हम, यूं ही सामने बैठे रहो और देखते रहे हम, हम सबके दिल से बस यही पैगाम आ रहा है। तो सबसे पहले मैं मंच पर आमंत्रित कर रहा हूं प्रेमी गुरप्रीत जी को। उनका जोरदार तालियों से स्वागत कीजिए, प्रेमी गुरप्रीत जी। और पिताजी, बहुत दिनों बाद ये कोट हमें देखने को मिला है।
जी बिल्कुल, ये बेपरवाह जी की उस बॉडी का कोट है और सारे कह रहे थे पतले हो गए। वाकई हैरानीजनक ये है, जब हमारा वज़न एक सौ इक्यावन था तब भी आ रहा था और आज तो बहुत कम है, हम बताएंगे फिर, लेकिन फिर भी ये ज्यों का त्यों है, क्योंकि कंधे जैसे के तैसे हैं और ये ज्यों का त्यों आ रहा है, तो ये उनका रहमो करम है। और इससे प्यारी हमें चीज़ या तो हमारी साथ संगत है जो उनकी बनाई हुई है, या फिर ये चीज़ें हैं जो हम जान से भी ज़्यादा प्यारे हैं, हमारी साथ संगत सारी की सारी। और ये बेपरवाह जी की जो दात हैं, आपको बताया था कि हमारा रुमाल हमेशा रखते हैं अपने गुरु मुर्शिद कामिल का, तो अब ये उनकी बॉडी है तो अपने आप ही फिट आना है, तो ये उन्हीं के वाला, वो आप जानते हैं बच्चे जो जिन्होंने देखा है ज़्यादा, तो आज हमारा दिल था कि वही ले पहन के जाएंगे, तो हवा भी चला दी और ठंड भी हो गई। तो अदरवाइज़ क्योंकि आपको पता है हमें सर्दी ना गर्मी उसकी परवाह नहीं होती, तो बेपरवाह जी के खेल हैं। बिटिया कह रही थी पापा ये पहना नहीं जाएगा, हमने कहा नहीं बेटा वो अपने आप ही पहनवा लेगा। तो हवा चली, ठंड हुई और पहन लिया। जी
पिता, ये कोट भी कहानी कह रहा है कि आ, साफ साफ कि हम थे, हम हैं और हम ही रहेंगे। साइज मैटर नहीं करता, क्योंकि जब बॉडी वही है, हम थे, हम हैं और हम ही रहेंगे, बिल्कुल फिट है पिताजी, वैसा ही। और कोट देख के वो पुरानी जो याद है वो भी नजर आई कि आ, किस तरह से आप जी मजलिस में आते थे और किस तरह से आज थोड़ा सा ओस भी काफ़ी गिर रही है पिताजी अचानक ही, तो ये भी एक करिश्मा है। तो एक बार जोरदार तालियों से स्वागत कीजिए प्रेमी गुरप्रीत का, क्योंकि आज की ये शाम बड़ी ही स्पेशल होने वाली है।
ਧੰਨ ਧੰਨ ਸਤਿਗੁਰੂ ਤੇਰਾ ਹੀ ਆਸਰਾ। ਦੇਸ਼ਾਂ ਵਿਦੇਸ਼ਾਂ ਵਿੱਚ ਲਾਈਵ ਸਤਸੰਗ ਸੁਣ ਰਹੀ ਭੰਡਾਰੇ ਦਾ ਸਾਰੀ ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਜੀ ਔਰ ਹਜ਼ੂਰ ਪਿਤਾ ਜੀ, ਆਪ ਜੀ ਨੂੰ ਜਨਮ ਦਿਹਾੜੇ ਦੀਆਂ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਮੁਬਾਰਕਾਂ ਪਿਤਾ ਜੀ। ਧੰਨ ਧੰਨ ਸਤਿਗੁਰੂ ਤੇਰਾ ਹੀ ਆਸਰਾ ਪਿਤਾ ਜੀ, ਹਿੰਮਤ ਦੇਣਾ ਪਿਤਾ ਜੀ ਜੀ ਪਿਤਾ ਜੀ, ਧੰਨ ਧੰਨ ਸਤਿਗੁਰੂ ਤੇਰਾ ਆਸਰਾ। ਆ ਤੇਰੇ ਨਾਮ ਨਾਲ ਮੈਨੂੰ ਸਾਰੇ ਨੇ ਪਛਾਣਦੇ, ਉਂਝ ਮੈਨੂੰ ਮੇਰੇ ਜੀ ਗਵਾਂਢੀ ਵੀ ਨਹੀਂ ਜਾਣਦੇ। ਪਿਤਾ ਜੀ ਬਿਲਕੁਲ ਸੱਚ ਹੈ ਜੀ, ਗਲੀਆਂ ਦੇ ਕੱਖਾਂ ਦੀ ਵੀ ਸਤਿਗੁਰ ਕੋਈ ਕਦਰ ਕੋਈ ਕੀਮਤ ਹੋਣੀ ਹੈ ਪਿਤਾ ਜੀ, ਪਰ ਗਲੀਆਂ ਤੋਂ ਕੱਖਾਂ ਤੋਂ ਵੀ ਗਏ ਗੁਜ਼ਰੇ ਬੰਦਿਆਂ ਨੂੰ ਸਤਿਗੁਰ ਆਪਨੇ ਇੰਨੀ ਪਿਆਰ ਮੁਹੱਬਤ ਸਤਿਕਾਰ ਪਿਤਾ ਜੀ ਰਹਿਮਤ ਇੰਨੀ ਬਖਸ਼ੀ ਹੈ ਪਿਤਾ ਜੀ, ਉਸ ਦਾ ਦੇਣ ਨਹੀਂ ਦੇ ਸਕਦੇ ਕਦੇ ਪਿਤਾ ਜੀ। ਤੇਰੇ ਨਾਮ ਨਾਲ ਮੈਨੂੰ ਸਾਰੇ ਨੇ ਪਛਾਣਦੇ, ਉਂਝ ਮੈਨੂੰ ਮੇਰੇ ਜੀ ਗਵਾਂਢੀ ਵੀ ਨਹੀਂ ਜਾਣਦੇ। ਮੇਰੇ ਹੱਕ ਵਿੱਚ ਤੇਰਾ ਇੱਕ ਹੀ ਇਸ਼ਾਰਾ ਵੇ, ਮੇਰੇ ਹੱਕ ਵਿੱਚ ਤੇਰਾ ਇੱਕ ਹੀ ਇਸ਼ਾਰਾ ਵੇ, ਸੌ ਲੱਗੇ ਮੇਰੀਆਂ ਕਈ ਕੁਲਾਂ ਦਾ ਨਜ਼ਾਰਾ ਵੇ। ਆਓ ਜੀ। ਹੋ ਉਹ ਜੁਗਣੀ ਬਲੋਚਿਸਤਾਨ ਚੋਂ ਆਈ ਮਿੱਠੜਾ ਮੁਰਸ਼ਿਦ ਨਾਲ, ਮਿੱਠੜਾ ਮੁਰਸ਼ਿਦ ਨਾਲ ਲਿਆਈ, ਆ ਕੇ ਸਰਸੇ ਜੋਤ ਜਗਾਈ। ਓਏ ਵੀਰ ਮੇਰੇ ਆ ਜੁਗਣੀ, ਵੀਰ ਮੇਰੇ ਆ ਜੁਗਣੀ ਸਾਈਆਂ ਦੀ, ਸਤਿਗੁਰ ਦੀਆਂ ਬੇਪਰਵਾਹੀਆਂ ਦੀ। ਹੋ ਹੋ ਹੋ।
मेरी जुगनी दे रंग न्यारे, लखां ही उजड़े भाग, लखां ही उजड़े भाग सवारे, डुबड़े बेड़े करतब डुबदे बेड़े पार उतारे। ओए वीर मेरे आ जुगनी, मेरे आ जुगनी सोचां दी, ए सब धर्मां दे, ए सब धर्मां दे लोकां दी। ओ हो हो हो। ऐसी जुगनी किते ना डिठी ओ, ऐसी जुगनी किते ना डिठी, बोली शहद गुड़े तो, शहद गुड़े तो मिठी, खुले बाल ते वर्दी चिट्टी। ओ वीर मेरे आ जुगनी, मेरे आ जुगनी जानी दी, ए जुगनी देश, ए जुगनी देश अनामी दी। जुगनी जो कम करदी अच्छे, जुगनी जो कम करदी, जुगनी जो कम करदी अच्छे, सब नूं एक नजर नाल तके, सब नूं एक नजर नाल तके, देवे खुशियां गम दे बट्टे। ओ वीर मेरे आ जुगनी, वीर मेरे आ जुगनी गाउंदी ऐ, ए सब नूं मस्त, सब नूं मस्त बनाउंदी ऐ। हो हो हो। जिन्नियां जग ते जुल्म बुराइयां जुगनी करदी जाए सफाइयां, जिन्नियां जग ते जुल्म बुराइयां जुगनी करदी जाए सफाइयां, पै गईयां दुनिया विच दुहाइयां। ओए वीर मेरे आ जुगनी, मेरे आ जुगनी शेरां दी, ए भगत।
ਤਾਂ ਮਰਦ ਦਲੇਰਾਂ ਦੀ ਹੋ ਹੋ ਹੋ। ਮੇਰੀ ਜੁਗਨੀ ਦੀ ਚਾਲ ਤੂਫਾਨੀ ਓ, ਮੇਰੀ ਜੁਗਨੀ ਦੀ ਚਾਲ ਤੂਫਾਨੀ, ਮੁੜ ਕੇ ਆ ਗਈ ਮੌਜ, ਮੁੜ ਕੇ ਆ ਗਈ ਮੌਜ ਮਸਤਾਨੀ, ਦੇਵੇ ਦੁੱਧ ਜੋ ਮੰਗੇ ਪਾਣੀ। ਓ ਵੀਰ ਮੇਰੇ ਆ ਜੁਗਨੀ, ਮੇਰੇ ਆ ਜੁਗਨੀ ਅੰਦਰ ਦੀ, ਮੇਰੇ ਮਿੱਠੜੇ ਮੀਤ, ਮੇਰੇ ਮਿੱਠੜੇ ਮੀਤ ਪਤੰਦਰ ਦੀ, ਮੇਰੇ ਮਿੱਠੜੇ ਯਾਰ ਪਤੰਦਰ ਦੀ, ਮਿੱਠੜੇ ਮੀਤ ਪਤੰਦਰ ਦੀ, ਮੇਰੇ ਮਿੱਠੜੇ ਯਾਰ ਪਤੰਦਰ ਦੀ, ਮਿੱਠੜੇ ਮੀਤ ਪਤੰਦਰ ਦੀ, ਮੇਰੇ ਮਿੱਠੜੇ ਯਾਰ ਪਤੰਦਰ ਦੀ, ਮੇਰੇ ਮਿੱਠੜੇ ਯਾਰ ਪਤੰਦਰ ਦੀ, ਮੇਰੇ ਮਿੱਠੜੇ ਮੀਤ ਪਤੰਦਰ ਦੀ। ਓ
धन धन सतगुरु तेरा ही आसरा। पिता जी एक माफ़ी चाਹੁੰਦੇ, अलवेल जी ने शब्द लिखे थे, थोड़ा मैं चेंज करता जी। धन धन गुरु आसरा।
जोरदार तालियां। यहाँ पर ये थे प्रेमी गुरप्रीत सिंह। और अब आपको सीधे लिए चलते हैं राजस्थान, जहाँ की सांस्कृतिक विरासत पूरे विश्व में मशहूर है, पूरे विश्व में एक अमिट छाप छोड़ती है। और अगर भारत में सबसे समृद्ध किसी की सांस्कृतिक धरोहर है तो वो है राजस्थान की। आपको उन वाद्य यंत्रों से रूबरू कराएंगे जो चार सौ चार सौ वर्ष पुराने हैं। इनमें इन वाद्य यंत्रों में सुरंदा, जो कि चार सौ वर्ष पुराना बलूचिस्तान में बजाए जाने वाला ये वाद्य यंत्र, और कमाइचा तीन सौ वर्ष पुराना ये वाद्य यंत्र, इसके साथ मुरली, मोरचंग, खड़ताल और ढोलक की आज ये ताल आपको ले चलेगी सीधा राजस्थान। राजस्थान की गलियारों से आपको रूबरू कराएगी राजस्थान की सांस्कृतिक विरासत कितनी सुदृढ़ है, कितनी समृद्ध है, इससे आपको रूबरू कराने आ रहे हैं राजस्थान के ये कलाकार। एक बार जोरदार तालियों से स्वागत कीजिए।
धन धन सतगुरु तेरा ही सहारा, धन धन सतगुरु तेरा ही आसरा।
गुर के तोड़ी दियो गलिहारी, लोग जाने मोती चुगा, ओ मैं झुक झुकी करू जवार, झुकी रे करू जवार।
साजन आया ए सखी, सतगुरु जी आया ए सखी, ओ मैं तो काई मनवार करा।
ए थाड़ी भर गज मोती
मोतिया स्वा ऊपर नैन धरा, ऊपर नैन धरा।
एक केसरिया बाली बाली बलमा आवनी आवनी पधारो मारी दे। एक सरिया बालमी आवो नी पधारो मारी देश रे, मारा जोड़ी राय बालम ये पिया प्यारी राय बालमी आवो पधारो मारी ए पधारो बारे दी देश रे केसरिया बालम आवो पधारो मारे। श्री गुरु धरती जठे, श्री गुरु अररी गुरु शररी धरती जठे जठे गुरुवर रो जन्म असतान। दाता दियो जन्म यस्तान धरती सुनहरी लहरियूं ए चांदी रो यशमान। सतगुरु सामे बैठा खुशियां भंग सतगुरु सामे बैठा बाटे खुशियां बनार अरे दर्शन कर मन रे सोहर सुनाचे बारंबार, अरे नाचे बारंबार, नाचे बारंबार, वो नाचे बारंबार, अरे नाचे बारंबार। सोथन करा में घणो रे ये पुकार, इवड़े सोथन करा में घणो रे ये पुकार। जिस नाम से दुनिया जाने रे, ये दुनिया जाने वो नाम सुनो थी आज, वो जिस नाम से दुनिया जाने वो नाम सुनो थी आज। अरे M S G M S G M S G M S G M S G M S G M S G M S G.
गुरु को मत दोनों खड़ी मैं किसके लागू पाई, गुरु को खड़ी मैं किसके लागू पाई, मैं बलिहारी गुरुदेव की वो मददियो।
सतगुरु के दरबार में, सतगुरु के दरबार में आइए बारंबार। बलहारी गुरुदेव की, मेरे गुरु है दातार। अरे वारी जावो रे बलहारी जावो रे, ओ वारी जावो रे बलहारी जावो रे, मारा सतगुरु आंगन आया मैं वारी जाऊं रे, मारा सतगुरु आंगन आया मैं वारी जाऊं रे। अरे सतगुरु आंगन आया आया गंगा गोमती लाया, वो सतगुरु आंगन आया अरे गंगा गोमती लाया, मारी निर्मल हो गई काया मैं वारी जाऊं रे, मारी निर्मल हो गई काया मैं वारी जाऊं रे।
सब सखिया मिल हालो केसर तिलक लगावो।
सब सखियां मिले चालो रे चालो, केसर तिलक लगावो, अरे घणे हेत सो लेव पधारी वारी दामो रे, अरे घणा हेत सो लेव पधारी वारी दामो रे।
वारी जावा रे।
बलहारी दावा रे वो वारी दावा रे, बलहारी दावा रे, मारा सतगुरु आंगन आया मैं वारी दामो रे, मारा सतगुरु आंगन आया मैं वारी दामो रे। अरे दास नारायण दस गायो, चरणों में शीश निमायो, दास नारायण दस गायो, चरणों में शीश निमायो, अरे दया मन पाया मैं वारी दामो रे, अरे दया वाना मैं वारी दामो रे, अरे वारी दामो रे, बलहारी दावा रे, वो वारी दावा रे, बलहारी दावा रे, मारा सतगुरु आंगन आया मैं वारी दामो रे, मारा सतगुरु आंगन आया मैं वारी दामो रे।
धन धन सतगुरु तेरा ही आसरा।
धन धन सतगुरु तेरा ही आसरा।
राजस्थान का ये राग मल्हार आपके सामने, और इसका दूसरा भाग अभी ये एक मैशअप के रूप में आपके सामने राजस्थान राज्य का, वो अभी थोड़ी देर में आपके सामने प्रस्तुत होगा। बहुत ही विश्व प्रसिद्ध सांस्कृतिक विधा है राजस्थान में, जो वर्षों वर्ष पुरानी है। चार सौ वर्ष पुराना आपने सुरंदा सुना जो बलूचिस्तान में बजाया जाता था, अब भारत में के राजस्थान में बहुत फेमस है। राग मल्हार ये यहाँ पर गाया गया। तो राजस्थान राज्य का ये प्रोग्राम चल रहा है, पहली प्रस्तुति, तो इसमें एक मैशअप लगातार कॉन्टिन्यूटी में चल रहा है।
ठीक है बेटा, ठीक है, खाना खुना खवा के भेज दो। खाना वगैरह खवा देना।
म्यूजिक।
केसरिया रे मारा केसरिया, केसरिया रे मारा केसरिया, केसरिया भरतार देखो रे मारा केसरिया, केसरिया भरतार देखो रे मारा केसरिया। कब बिन सतनाम दातार देखो रे मारा केसरिया, कब बिन मस्तान दातार देखो रे मारा केसरिया, केसरिया रे मारा केसरिया, केसरिया ओ मारा केसरिया। जान सु प्यारो धनी वो मारो, किया करूं गुणगान बाको। जान सु प्यारो धनी वो मारो, किया करूं गुणगान बाको। हिबड़े में बस गयो आंखें के रास्ते, खो गयो उनमें मैं तो। आयो मारो अवतार देखो रे मारा केसरिया, कब बिन सतनाम दातार देखो रे मारा केसरिया, केसरिया रे मारा केसरिया, केसरिया रे मारा केसरिया, केसरिया भरतार देखो रे मारा केसरिया। कब बिन सतनाम दातार देखो रे मारा केसरिया।
नूर से नूरानी मारा वो दिल जानी, आया अनामी सु चल के। नूर से नूरानी मारा वो दिल जानी, आया अनामी सु चल के। घणो ही सुथरो चांद वीरो टुकड़ो, रोम रोम हरि रस जल के। आई रे सची सरकार देखो रे मारा केसरिया, केसरिया रे मारा केसरिया, केसरिया रे मारा केसरिया, केसरिया बरतार देखो रे मारा केसरिया। कवे बिन सतनाम दातार देखो रे मारा केसरिया, कवे मस्तान दातार देखो रे मारा केसरिया, केसरिया रे मारा केसरिया, केसरिया भरतार देखो रे मारा केसरिया। कवे बिन सतनाम दातार देखो रे मारा केसरिया, कवे मस्तान जी दातार देखो रे मारा केसरिया, कवे सतनाम जी दातार देखो रे मारा केसरिया, केसरिया, केसरिया रे मारा केसरिया। सतनाम जी दातार देखो रे मारा केसरिया।
जोरदार तालियों से स्वागत कीजिए। इधर राजस्थान की प्रस्तुति, राजस्थान राज्य की यही प्रस्तुति। और आप सबकी तरफ से कहना चाहूंगा, आप, आपका भी यही हाल होगा जो मेरा हाल है। मैं तुम्हारा हूं तो मेरी औकात अलग है, मैं तुम्हारा हूं तो मेरी औकात अलग है, मैं तुम्हारा हूं तो ये मेरा दिन रात अलग है। मुझे नहीं पड़ना इश्क के चक्रों में, मुझे नहीं पड़ना इश्क के चक्रों में, हाँ अगर तुम इश्क हो तो बात अलग है। तो अब क्योंकि आज भंडारा है, आज खुशियों का त्योहार है, समूची साध संगत पूरे विश्व में छह करोड़ से ज्यादा साध संगत पूरे देश के कोने कोने में, विदेश के कोने कोने में मना रही है। तो अब प्रसाद का टाइम है। गुलदाना, नाम सुन के ही मुंह में पानी आ गया, गुलदाना, क्योंकि प्रोग्राम है और खुशियों का ये त्योहार और खुशियों की ये शुरुआत मीठे से हो रही है। गुलदाना सभी के पास आ रहा है।
अभी तो ये शुरुआत है हसीन रात, जैसे जैसे आगे बढ़ेगी तो और भी खूबसूरत होती जाएगी, क्योंकि ये रात हमारे Dera Sacha Sauda के संस्थापक शाही शाह मस्ताना जी महाराज का जन्मदिन, हमारे यार मस्ताना का जन्मदिन, हमारे सदगुरु का जन्मदिन और उसकी आज ये पावन भंडारा समूचे विश्व में मनाया जा रहा है। राजस्थान का कल्चर आपने देखा, अभी बहुत कुछ आना बाकी है। आपको पंजाब भी लिए चलेंगे, आपको हरियाणा भी लिए चलेंगे। अभी गुलदाना का ये प्रसाद, चेहरे चमक रहे हैं, चमके भी ना, क्योंकि सामने से पावर हाउस का जो चेहरा इतना शानदार चमक रहा है। यहां का मुझे पता नहीं, लेकिन जो स्क्रीन पे देख रहे हैं एक बार जोर से चिल्ला के बताओ, यहां का ध्यान रखो, अपने हाथ हिला के जो स्क्रीन पे है एक बार खुशियों का इजहार कीजिए। ये भी Online Gurukul का कमाल है पिताजी कि पूरी दुनिया के कोने कोने में भंडारा हो रहा है। अलग अलग इस त्योहार को मनाने के तरीके हैं, अलग अलग इस त्योहार को मनाने के तरीके, कोई भी इसमें बाउंडेशन नहीं, खुशियां मनाओ अपने तरीके से। सब धर्मों का यहाँ सत्कार, सब धर्म के लोग यहाँ अपने अपने अंदाज में खुशियां मनाते हुए। तो आज की ये शुरुआत गुलदाने के रूप में हो चुकी है, प्रसाद भी काफी और है, अब रिवील करूंगा, सरप्राइज अभी रिवील नहीं करने जी। तो प्रोग्राम को आगे बढ़ाते हैं। अब वक्त है एक वन एक्ट प्ले का। बहुत ही बेहतरीन मुद्दा लेकर आ रहे हैं Shah Satnam ji group of institutions. कैसे रहना है इस समाज में सब सिखा दिया, कैसे रहना है समाज में ये सब सिखा दिया, क्या अच्छा क्या बुरा तूने अच्छे से बता दिया। किसी के माई के लाल की ताकत नहीं जो हिला सके, किसी के माई के लाल की ताकत नहीं जो हिला सके। पिताजी आपने मुश्किलों में हमारा विश्वास और बढ़ा दिया।
धन धन सतगुरु तेरा ही आसरा। Dera Sacha Sauda साईं मस्ताना जी महाराज द्वारा बनाई गई इंसानियत और रूहानियत की वो पाठशाला है जिसने ना जाने कितने ही घरों की बुराइयां दूर करवा के उनको जन्नत बना दिया, न जाने कितनों को ही नशों से हटा के सही रास्तों पे चला दिया। साईं जी के इस दर से करोड़ों लोग जुड़े हैं जिन सबकी अपनी अपनी कहानियां हैं कि वे सच्चे सौदे क्यों आए। तो हाजिर है सत्य घटनाओं पर आधारित एक वन एक्ट प्ले, मैं क्यों ना जाऊं सच्चे सौदे।
धन धन सतगुरु तेरा ही आसरा, धन धन सतगुरु तेरा ही आसरा। एक महिला की जिंदगी में एक पति उसकी बैसाखी होता है और अगर वो वक्त से पहले टूट जाए तो उस महिला के लिए जिंदगी में आगे बढ़ पाना काफ़ी मुश्किल हो जाता है। मैं रेखा इंसा, राजस्थान से, माँ बाप की इकलौती बेटी, जिसकी शादी उन्होंने बड़े ही चाव से की थी। शादी के कुछ साल बाद ही पति की एक्सीडेंट में डेथ हो गई। दो छोटी छोटी बेटियां जिनके सर से बाप का साया उठ चुका था। कहने को तो बड़े आराम से कह दिया, पर कोई मुझसे या मेरे बच्चों से पूछे कि हम पर क्या गुजर रही थी।
मम्मा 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 मम्मा, पापा कब आएंगे?
बेटा पापा बाहर गए हैं, आपके लिए चॉकलेट मंगवाई है।
नहीं माँ, मुझे चॉकलेट नहीं चाहिए, मुझे पापा चाहिए।
बेटा पापा आएंगे।
नहीं माँ, आप झूठ बोल रहे हो, मुझे पापा पास ले चलो, मुझे पापा के पास ले जाना है, मुझे पापा के पास जाना है,
नहीं नहीं बेटा पापा आएंगे। नहीं बेटा, मैंने कह दिया ना, दिमाग मत खराब करो, जाओ जाकर बाहर खेलो।
मुझे पापा के पास जाना है। पापा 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 आप कब आओगे? पापा आप कब आओगे?
हर रोज हर रोज ऐसे झूठ बोलती, बच्चों को झूठी दिलासा देती कि पापा आएंगे, पापा आएंगे। कमाने वाला कोई और था नहीं घर पे, और अगर मैं अकेली बाहर जाती तो लोग तरह तरह की बातें बनाते। अभी इस बात को थोड़ा ही वक्त बीता था कि एक दिन सासू माँ बोली,
डायन, जिस बेटे के लिए तुझे ब्याह उसे तो तू पाली आई, लड़के को भी नहीं रंग दे पाई, जन्म नहीं दे पाई लड़के को। जा, चली जा अपने बाप के घर, ले जा अपने निकम्मी औलाद को।
पर माँ मैं बच्चों को लेकर कहाँ जा?
पर पर कुछ नहीं, निकल यहाँ से।
अब तो ससुराल वालों ने भी साथ छोड़ दिया। फिर मेरे बाबा मुझे घर ले गए, लेकिन उनके चेहरे पर मुझे शिकन के अलावा कुछ नहीं दिखाई देता था। फिर एक दिन हमारे घर कुछ बहनें आई।
Ram Ram aunty ji.
Ram Ram aunty जी।
Ram Ram. बैठिए बेटा।
आंटी जी, हमें पता चला है कि आपकी बेटी के हस्बैंड की डेथ हो गई है और ससुराल वालों ने भी उसे निकाल दिया है, तो आप उसकी दूसरी शादी क्यों नहीं कर देते?
बेटा, कोई नहीं चाहता कि इस उम्र में बेटी अपने माँ बाप के घर आकर बैठे, पर हालात ही ऐसे हैं। भला दो बच्चों की माँ से कौन शादी करेगा? शायद हमारी किस्मत में यही सब लिखा है। उसे छोड़ो, तुम चाय पानी लोगी बेटा?
चाय पानी छोड़िए आंटी, अगर ये किस्मत बदल जाए तो?
बेटा मजाक ना करो, हमारे साथ तो जिंदगी ने पहले ही बहुत मजाक कर दिए हैं।
आंटी जी, पर हम मजाक नहीं कर रहे।
सूखे पेड़ कभी भी हरे नहीं होते, इसलिए अब तो हमने उम्मीद ही छोड़ दी है हमारी।
बात तो ठीक है आंटी, लेकिन उस ऊपर वाले को हरी इसीलिए कहा जाता है क्योंकि वो सूखे को भी हरा कर सकता है।
ये बातें सुनने की है।
आंटी, हम सिर्फ बात नहीं कर रहे, हमारे गुरुजी ने एक मुहिम चलाई है जिसके तहत आपकी बेटी की शादी होगी।
और बच्चे?
जिससे शादी होगी वो बच्चों को भी अपनाएगा।
मम्मी पापा को उनकी बातें कोरा झूठ लग रही थी, और लगे भी क्यों ना, इस कलयुग में जहां मेरे बच्चों के सगे दादा दादी ने उन्हें ठुकरा दिया, वहां कोई गैर उन्हें अपनाने की बात कर रहा था। लेकिन उनकी बात में तिनके जितना भी फर्क नहीं था। उनकी हर बात सौ प्रतिशत सच थी। पूज्य गुरु संत डॉक्टर Gurmeet Ram Rahim Singh Ji Insan की इस मुहिम के तहत मेरी शादी भी हुई और मेरे बच्चों को बाप और दादा दादी का प्यार भी मिला। धन्य है वो सतगुर, धन्य है वो साईं जिसने ऐसी मुहिम चलाई और मेरे जैसी हजारों बेटियों की अंधेरी जिंदगी को रोशन कर दिया।
ਸਹੀ ਕਿਹਾ ਰੇਖਾ ਭੈਣ ਤੁਸੀਂ। ਉਸ ਸੱਚੇ ਸਤਿਗੁਰ ਨੇ ਸੈਂਕੜੋਂ ਮਾਨਵਤਾ ਭਲਾਈ ਦੇ ਕੰਮ ਚਲਾ ਕੇ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕਿੰਨੇ ਕਰੋੜ ਲੋਕਾਂ ਦੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਸੁਧਾਰਤੀ। ਮੈਂ ਮੈਂ ਗੁਰਲਾਲ ਇਨਸਾਨ, ਘਰ ਵਿੱਚ ਕਿਸੇ ਵੀ ਪ੍ਰਕਾਰ ਦੀ ਕੋਈ ਤੰਗੀ ਨਹੀਂ ਸੀ। ਉਸ ਰੱਬ ਦਾ ਦਿੱਤਾ ਹੋਇਆ ਸਭ ਕੁਝ ਸੀ, ਪਰ ਛੋਟੇ ਬੇਟੇ ਨੂੰ ਥੈਲੇਸੀਮੀਆ ਸੀ।
ਬਸ ਫਿਰ ਆਹ ਸਾਰਾ ਕੁਝ ਕਿੱਥੇ ਚੰਗਾ ਲੱਗਦਾ ਸੀ। ਦੋ ਤਿੰਨ ਸਾਲ ਪਹਿਲਾਂ ਦੀ ਗੱਲ ਹੈ, ਮੇਰਾ ਬੇਟਾ ਬੇਹੋਸ਼ ਹੋ ਕੇ ਨੀਚੇ ਡਿੱਗ ਗਿਆ। ਮੈਂ ਉਹਨੂੰ ਚੱਕਿਆ ਤੇ ਡਾਕਟਰ ਕੋਲੇ ਲੈ ਗਿਆ।
आपके बेटे की रिपोर्ट्स देखी है मैंने, उसे थैलीसीमिया है और ब्लड की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। तो आप जल्दी से जल्दी किसी फैमिली मेम्बर या फ्रेंड को बुला लो जिसका blood group A B negative हो।
जी डॉक्टर साहब, डॉक्टर साहब मैं अभी करता हूं। हेलो हेलो, हाँ भाई, भाई मैं फैक्ट्री वाला, भाई मैनू मेरे बेटे वास्ते ब्लड चाहिए। हाँ भाई, हेलो हेलो हेलो, सुरेश, हाँ सुरेश नूं लाउणा। हेलो सुरेश, हाँ भाई, ओ भाई मैं तो ठीक हाँ, पर मैनू मेरे बेटे वास्ते ब्लड चाहिए। Hello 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 hello,
अगर आपने अपने बच्चे को बचाना है तो ब्लड का जल्द से जल्द इंतज़ाम करना होगा, नहीं तो मुश्किल हो जाएगी।
नहीं डॉक्टर साहब, बस डॉक्टर साहब पांच पांच मिनट और दे दो डॉक्टर साहब।
देखिए, जितना जल्दी ब्लड का इंतज़ाम होगा बच्चे के लिए उतना अच्छा है।
डॉक्टर साहब मैं कर रहा, मैं ਲੱਭ ਰਿਹਾ डॉक्टर साहब कोई donor. Hello hello Jasvir, hello Jasvir, hello Jasvir. ਆਏ ਮੈਂ ਦੋ ਤਿੰਨ ਫੋਨ ਕੀਤੇ ਪਰ ਮੇਰੀ ਕਿਸੇ ਨੇ ਨਾ ਸੁਣੀ।
ਬਾਈ ਜੀ, ਸਤਿਗੁਰ ਜਾਣੇ ਉਹਦਾ ਕੰਮ, ਤੁਸੀਂ ਟੈਨਸ਼ਨ ਨਾ ਲਓ, ਨਾਲੇ ਬਲੱਡ ਦਾ ਇੰਤਜ਼ਾਮ ਤਾਂ ਹੋ ਗਿਆ ਹੈ।
ਭਾਈ ਬੇਅੰਤ, ਮੈਂ ਤੇਰਾ ਕਿਵੇਂ ਦੇਣ ਦੇਊਂਗਾ ਭਾਈ? ਭਾਈ ਮੈਨੂੰ ਮਾਫ ਕਰ ਦੇ, ਮੈਨੂੰ ਮਾਫ ਕਰ ਦੇ ਭਾਈ। ਭਾਈ ਆ ਭਾਈ,
ਬਾਈ, ਇਹਨਾਂ ਸਾਰਿਆਂ ਦਾ ਬਲੱਡ ਗਰੁੱਪ ਉਹੀ ਹੈ ਜਿਹਦੀ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਲੋੜ ਹੈ। ਅਸੀਂ ਇਹ ਗੱਲ ਡਾਕਟਰ ਨੂੰ ਵੀ ਦੱਸ ਚੁੱਕੇ ਹਾਂ, ਨਾਲੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਵੀ ਕਿਸੇ ਚੀਜ਼ ਦੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਹੋਵੇ ਤਾਂ ਸਾਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਦੱਸ ਦੇਣਾ, ਅਸੀਂ ਤੁਰੰਤ ਆ ਜਾਵਾਂਗੇ। ਠੀਕ ਹੈ ਬਾਈ ਜੀ, ਧੰਨ ਧੰਨ ਸਤਿਗੁਰੂ, ਤੇਰਾ ਹੀ ਆਸਰਾ।
ਭਾਈ ਜੀ, ਇਹ ਇਹ ਉਹੀ ਬੇਅੰਤ ਸਿੰਘ ਸੀ ਜਿਹਦਾ ਮੈਂ ਪੰਜ ਸਾਲ ਪਹਿਲਾਂ ਬਹੁਤ ਮਜ਼ਾਕ ਬਣਾਇਆ ਸੀ, ਤਾੜੀਆਂ ਮਾਰ ਮਾਰ ਕੇ ਹੱਸਦਾ ਸੀ, ਪਰ ਇਹ ਸਤਿਗੁਰ ਦਾ ਪਿਆਰਾ ਮੈਨੂੰ ਇੱਕੋ ਹੀ ਗੱਲ ਕਹਿੰਦਾ ਕਿ ਸਤਿਗੁਰ ਜਾਣੇ ਉਹਦਾ ਕੰਮ, ਆਪਾਂ ਕਿਉਂ ਟੈਨਸ਼ਨ ਲਈਏ। ਮੈਨੂੰ ਬੜੀ ਸ਼ਰਮ ਆਈ ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਜੀ, ਜਿੱਥੇ ਮੇਰੇ ਰਿਸ਼ਤੇਦਾਰ, ਮੇਰੇ ਖੁਦ ਦੇ ਦੋਸਤ, ਮੇਰੇ ਛੋਟੇ ਭੈਣ ਭਰਾ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਨਹੀਂ ਖੜੇ, ਉੱਥੇ ਖੜੇ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਗ੍ਰੀਨਸ ਵੈਲਫੇਅਰ ਫੋਰਸ ਵਿੰਗ ਦੇ ਆ ਸੇਵਾਦਾਰ।
ਅੱਜ ਦੇ ਇਸ ਭਿਆਨਕ ਯੁੱਗ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਮੰਗਿਆ ਇੱਕ ਕੱਪ ਚਾਹ ਦਾ ਨਹੀਂ ਦਿੰਦਾ, ਤੇ ਇਹ ਲੋਕ ਇਹ ਲੋਕ ਹਰ ਤਿੰਨ ਮਹੀਨੇ ਬਾਅਦ ਪਹੁੰਚ ਜਾਂਦੇ ਆ ਮੁਫਤ ਬਲੱਡ ਡੋਨੇਸ਼ਨ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ। ਮੈਂ ਉਦਣ ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਜੀ ਇੱਕ ਮੈਂ ਉਦਣ ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਜੀ ਇੱਕ ਪ੍ਰਣ ਲਿਆ ਕਿ ਮੈਂ ਵੀ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਟੋਲੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸ਼ਾਮਿਲ ਹੋਊਂਗਾ, ਤੇ ਅੱਜ ਮੇਰੇ ਵੀ ਪਿੱਠ ਉੱਤੇ ਲਿਖਿਆ ਹੋਇਆ ਹੈ Shah Satnam ji Greens Welfare Force Wing. ਤੇ ਇੰਨਾ ਹੀ ਨਹੀਂ, ਮੈਂ ਇਦੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਅੱਠ ਵਾਰ ਬਲੱਡ ਵੀ ਡੋਨੇਟ ਕਰ ਚੁੱਕਿਆ, ਤੇ ਹੁਣ ਮੈਂ ਮਾਨਵਤਾ ਭਲਾਈ ਦੇ ਕੰਮਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹਨਾਂ ਨਾਲ ਮੋਢੇ ਨਾਲ ਮੋਢਾ ਲਾ ਕੇ ਖੜਦਾ।
ਜੇ ਜੇ ਇਹ ਨਾ ਹੁੰਦੇ ਤਾਂ ਸ਼ਾਇਦ ਅੱਜ ਮੈਂ ਵੀ ਨਾ ਹੁੰਦਾ। ਮੈਂ ਪ੍ਰਤਾਪ ਇਨਸਾਨ। ਇਸ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਲੋਕ ਮੈਨੂੰ ਲੰਗੜਾ ਲੰਗੜਾ ਕਹਿ ਕੇ ਬੁਲਾਉਂਦੇ ਸੀ। ਪੋਲੀਓ ਦੀ ਬਿਮਾਰੀ ਕਾਰਨ ਮੇਰਾ ਜੀਵਨ ਧਰਤੀ ਤੇ ਬੋਝ ਬਣ ਕੇ ਰਹਿ ਗਿਆ ਸੀ। ਮੈਨੂੰ ਮੇਰੇ ਛੋਟੇ ਭੈਣ ਭਰਾ ਛੇੜਦੇ, ਤੰਗ ਕਰਦੇ।
ਓਏ ਲੰਗੜਿਆ, ਟੌਫੀ ਖਾਏਂਗਾ? ਆਜਾ ਆਜਾ, ਉੱਠ ਕੇ ਲੈ ਜਾ, ਆਜਾ। ਓਹੋ, ਉਹ ਤੂੰ ਤਾਂ ਚੱਲ ਹੀ ਨਹੀਂ ਸਕਦਾ। ਚੱਲ ਕੋਈ ਨਾ, ਮੈਂ ਖਾ ਲੈਣਾ, ਤੇਰਾ ਭਰਾ ਹੀ ਆ।
ਇਹ ਗੱਲਾਂ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਇੱਕ ਦਿਨ ਨਹੀਂ, ਹਰ ਰੋਜ਼ ਹੁੰਦੀਆਂ, ਤੇ ਮੈਂ ਚਾਹ ਕੇ ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਰੁੱਸ ਨਹੀਂ ਸੀ ਸਕਦਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਮੈਨੂੰ ਕਿਹੜਾ ਕਿਸੇ ਨੇ ਮਨਾਉਣ ਆਉਣਾ ਸੀ। ਘਰ ਦੇ ਸਭ ਤੋਂ ਪੁਰਾਣੇ ਕਮਰੇ ਵਿੱਚ ਬੈਠੇ ਦੇ ਹਿੱਸੇ ਪਿਆਰ ਤੇ ਆਪਣੇਪਨ ਦੀ ਥਾਂ ਸੁੱਕੀਆਂ ਰੋਟੀਆਂ ਤੇ ਤਾਨੇ ਹੀ ਆਉਂਦੇ। ਤਾਨੇ ਮਾਰਦੇ, ਓਏ ਲੰਗੜਿਆ, ਉਹ ਤੂੰ,
ਓਏ ਲੰਗੜਿਆ,
ਓਏ ਧਰਤੀ ਤੇ ਬੋਝ,
ਇਸ ਤੋਂ ਚੰਗਾ ਮਰ ਕੇ ਮਰ ਜਾ ਤੂੰ।
ਓਏ ਜੀ ਤਾਂ ਕਰਦਾ ਤੇਰਾ ਗਲਾ ਦੱਬ ਦਿਆਂ।
ਕੰਮ ਦਾ ਨਾ ਕਾਜ ਦਾ, ਦੁਸ਼ਮਣ ਅਨਾਜ ਦਾ।
ਓਏ ਐਸ ਤੋਂ ਚੰਗਾ ਤਾਂ ਮੈਂ ਤੈਨੂੰ ਜੰਮਦੇ ਨੂੰ ਹੀ ਮਾਰ ਦਿੰਦਾ।
ਮੇਰੇ ਭੈਣ ਭਰਾ ਸਕੂਲ ਜਾਂਦੇ ਹੱਸਦੇ ਖੇਡਦੇ, ਤੇ ਸ਼ਾਇਦ ਮੇਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਵਿੱਚ ਹੱਸਣਾ ਖੇਡਣਾ ਸਕੂਲ ਜਾਣਾ ਨਹੀਂ ਲਿਖਿਆ ਸੀ। ਪਰ ਰੱਬ ਦਾ ਦਿੱਤਾ ਮੇਰਾ ਇੱਕ ਦੋਸਤ ਸੀ, ਜਿਸ ਨਾਲ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਦੁੱਖ ਸੁੱਖ ਸਾਂਝੇ ਕਰਦਾ।
ਓਏ ਹੋਰ ਪ੍ਰਤਾਪ, ਕੀ ਹਾਲ ਚਾਲ ਹੈ? ਠੀਕ ਹੈ?
ਠੀਕ ਆ ਬਾਈ, ਹਾਲ ਤਾਂ ਤੈਨੂੰ ਪਤਾ ਹੀ ਹੈ ਯਾਰ, ਮੈਂ ਤੰਗ ਆ ਗਿਆ ਇਸ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਤੋਂ। ਮੈਂ ਕਿਸੇ ਦਾ ਬੁਰਾ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ, ਪਰ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਹੀ ਯਾਰ ਐਵੇਂ ਕਿਉਂ? ਜਾਂ ਤਾਂ ਰੱਬ ਮੈਨੂੰ ਚੱਕ ਲੇ ਜਾਂ ਮੈਨੂੰ ਸੰਭਾਲ ਲੇ।
ਉਹ ਕੋਈ ਨਾ, ਹੌਸਲਾ ਰੱਖ। ਆਹ ਦੇਖ, ਮੈਂ ਤੇਰੇ ਲਈ ਮੂੰਗਫਲੀਆਂ ਲੈ ਕੇ ਆਇਆ, ਦੋਨੋਂ ਭਾਈ ਬਹਿ ਕੇ ਖਾਂਦੇ ਆ।
ਇੱਕ ਤੂੰ ਹੀ ਹੈ ਯਾਰ ਜਿਹੜਾ ਮੈਨੂੰ ਸਮਝਦਾ।
ਆ ਯਾਰ ਪਰਚੇ ਤੇ ਆ ਲੱਤਾਂ ਬਾਹਾਂ ਜਿਹਾਂ ਦੀ ਕੀ ਫੋਟੋ?
ਉਹ ਇੱਕ ਮਿੰਟ ਦਿਖਾਈ ਦਿਖਾਈ। ਫ੍ਰੀ ਮੈਡੀਕਲ ਕੈਂਪ ਤੇ ਪੋਲੀਓ ਦਾ ਮੁਫਤ ਇਲਾਜ।
ਇਹ ਕਿੱਥੇ ਆ ਭਲਾ?
ਬਈ Dera Sacha Sauda ਸਰਸਾ ਹਰਿਆਣਾ ਬਾਰਾਂ ਪੰਜਾਹ ਪਚਵੰਜਾ। ਪ੍ਰਤਾਪ ਆਪਾਂ ਇੱਥੇ ਚੱਲਦੇ ਆ, ਕੀ ਪਤਾ ਤੂੰ ਠੀਕ ਹੋ ਜੇ।
ਉਹ ਕਿਉਂ ਯਾਰ ਮੈਨੂੰ ਐਵੇਂ ਝੂਠਾ ਦਿਲਾਸਾ ਦਿੰਦਾ?
ਉਹ ਪ੍ਰਤਾਪ ਤੂੰ ਤਿਆਰ ਰਹੀਂ, ਆਪਾਂ ਚੱਲਾਂਗੇ। ਮੈਂ ਹੁਣੇ ਆਇਆ ਘਰੇ ਕਹਿ ਕੇ।
ਉਹ ਉਹ ਨਹੀਂ, ਉਹ ਗੱਲ ਸੁਣ।
ਉਹ ਪ੍ਰਤਾਪ ਤੂੰ ਤਿਆਰ ਰਹੀਂ।
ਉਹ ਮੈਨੂੰ ਧੱਕੇ ਨਾਲ ਉਸ ਕੈਂਪ ਵਿੱਚ ਲੈ ਗਿਆ। ਥ੍ਰੀ ਵੀਲਰ ਤੋਂ ਉਤਰਦੇ ਸਾਰ ਕੁਝ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਮੈਨੂੰ ਚੱਕ ਕੇ ਵੀਲ ਚੇਅਰ ਤੇ ਐਵੇਂ ਬਿਠਾ ਲਿਆ ਜਿਵੇਂ ਮੇਰੇ ਆਪਣੇ ਮਾਂ-ਬਾਪ ਹੋਣ। ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਵਿੱਚ ਪਹਿਲੀ ਵਾਰ ਕਿਸੇ ਦੇ ਮੂੰਹੋਂ ਲੰਗੜੇ ਦੀ ਥਾਂ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਬਾਈ ਜੀ ਕਹਿੰਦੇ ਸੁਣਿਆ। ਸੱਤ ਦਿਨ ਮੇਰੀ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਇੰਨੀ ਸੇਵਾ ਕੀਤੀ, ਇੰਨੀ ਸੇਵਾ ਕੀਤੀ, ਮੈਂ ਆਪਣੀ ਸਾਰੀ ਉਮਰ ਵਿੱਚ ਵੀ ਨਹੀਂ ਸੋਚ ਸਕਦਾ ਸੀ। ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਬਦੌਲਤ ਜਿਹਨੇ ਕਦੇ ਪੈਰਾਂ ਤੇ ਖੜਾਉਣ ਬਾਰੇ ਵੀ ਨਹੀਂ ਸੋਚਿਆ ਸੀ, ਉਹ ਆਪਣਾ ਆਪ ਸੰਭਾਲਣ ਜੋਗਾ ਹੋ ਗਿਆ। ਬੜੇ ਹੀ ਨੇਕ ਲੋਕ ਸੀ। ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਚਿਹਰੇ ਵੱਲ ਦੇਖ ਕੇ ਮੇਰੇ ਮੂੰਹੋਂ ਇੱਕੋ ਹੀ ਗੱਲ ਨਿਕਲੀ, ਧੰਨ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਗੁਰੂ, ਧੰਨ ਹੈ ਜਿਹਦੇ ਪਿੱਛੇ ਲੱਗ ਇਹ ਦੀਨ ਦੁਖੀਆਂ ਦੀ ਨਿਸਵਾਰਥ ਸੇਵਾ ਕਰਦੇ ਨੇ। ਤੇ ਮੈਂ ਉਸ ਦਿਨ ਮਨ ਬਣਾ ਲਿਆ ਕਿ ਮੈਂ ਵੀ ਇਹਨਾਂ ਲੋਕਾਂ ਦੀ ਟੋਲੀ ਵਿੱਚ ਸ਼ਾਮਲ ਹੋਵਾਂਗਾ। ਮੈਂ ਗੁਰੂ ਜੀ ਤੋਂ ਸੰਤ ਡਾਕਟਰ Gurmeet Ram Rahim Singh Ji Insan ਤੋਂ ਨਾਮ ਦੀ ਅਨਮੋਲ ਦਾਤ ਲਈ। ਤੇ ਗੱਲ ਇੱਥੇ ਹੀ ਨਹੀਂ ਮੁੱਕਦੀ। ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਮੇਰੀ ਸਾਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦੀ ਸਾਂਭ ਸੰਭਾਲ ਦਾ ਬੀੜਾ ਚੁੱਕਿਆ ਤੇ ਗੁਰੂ ਜੀ ਦੁਆਰਾ ਚਲਾਈ ਗਈ ਮੁਹਿੰਮ ਭਗਤ ਵਿਰਾਂਗਨਾ ਦੇ ਤਹਿਤ ਮੇਰਾ ਵਿਆਹ ਸਰਕਾਰੀ ਪੜ੍ਹੀ ਲਿਖੀ ਨੌਕਰੀ ਦੀ ਕੁੜੀ ਨਾਲ ਕੀਤਾ। ਉਹ ਮੈਨੂੰ ਜਲੀਲਤਾ ਦੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਚੋਂ ਕੱਢ ਕੇ ਮੇਰਾ ਹੱਸਦਾ ਖੇਡਦਾ ਪਰਿਵਾਰ ਵਸਾ ਦਿੱਤਾ। ਮੈਂ ਕਿਉਂ ਨਾ ਜਾਵਾਂ ਡੇਰੇ ਸੱਚੇ ਸੌਦੇ, ਕਿਉਂ ਨਾ ਜਾਵਾਂ।
बिल्कुल सही कहा प्रताप भाई ने। कहानी मेरी भी कुछ ऐसी है। मैं संदीप, सवाल फिर से वही कि मैं क्यों आया सच्चे सौदे। वो कहावत है ना, अगर किसी को बर्बाद करना हो तो उसे नशे में डाल दो। मेरे साथ भी कुछ ऐसा ही हुआ। संगति कुछ ऐसी थी कि बचपन से ही छोटे छोटे नशे करने लग गया था, और ये नशे कब छोटे से बड़े होते चले गए पता ही नहीं चला। मुझे याद है पापा अक्सर बताते थे कि मैं कभी सड़क पर, सच कहूं तो कई बार गंदगी के ढेर पर पड़ा रहता था। नशे की ऐसी लत, चोरी, यहां तक कि मां बाप के गहने भी बेच दिए मैंने।
मम्मी पापा बहुत परेशान थे। पापा ने हर संभव प्रयास किया, कई बार नशा मुक्ति केंद्र भी भेजा, पर मैं कहीं तीन चार दिन से ज्यादा नहीं टिका। फिर एक दिन मेरा बचपन का दोस्त परमिंदर हमारे घर आया।
नमस्ते अंकल जी, कैसे हो आप?
बेटा मैं ठीक हूँ, तुम कैसे हो?
मैं भी ठीक हूँ। अंकल संदीप मेरा बचपन का दोस्त कहाँ है? कई साल हो गए उससे मिले।
बेटा देख ले, पड़ा होगा कहीं सड़क पे टीका लगा के।
अंकल सड़क पे टीका लगाए?
क्या बताऊं बेटा, जीना हराम कर रखा है। दिन देखता है ना शाम, बस नशे में धुत रहता है।
इंसान कोई चीज तभी छोड़ सकता है जब वो उससे दूर हो, और संगति भी अच्छी होनी चाहिए। आप आप उसे मेरे साथ हॉस्टल क्यों नहीं भेज देते?
बेटा मैं तो आज ही भेज दूं, बस तू मना ले उसे एक बार।
हम्म ठीक है, मेरे पास एक प्लान है।
बहुत चालाक था परमिंदर, झूठ बोलकर बड़े नशे का बहकावा देकर ले आया मुझे सिरसा सच्चे सौदे वाले स्कूल हॉस्टल। ये हॉस्टल हॉस्टल नहीं, मेरे लिए जेल था। मुझे समझ नहीं आ रहा था मैं क्या करूं, मुझे कहीं से नशा नहीं मिल रहा था। बस मैं रोज परमिंदर से लड़ता झगड़ता कि उसने मेरे साथ ऐसा क्यों किया, क्यों मुझे झूठ बोला। कई बार भागने की कोशिश की, लेकिन मैं कामयाब नहीं हो पाया। समय धीरे धीरे बीतता जा रहा था, ना ही मुझे नशा मिल रहा था और ना ही मैं भाग पा रहा था। फिर एक दिन जब हम ग्राउंड में खेल रहे थे, अचानक से गुरुजी की गाड़ी आकर रुकी। नीले रंग की गुरुजी की खुद की डिजाइन की हुई, क्या मस्त कार थी यार। और मुझे यकीन नहीं आ रहा था, जिनके बारे में मेरे दोस्त दिन रात बातें करते हैं, उन्हें मैं इतने नजदीक से देख रहा था। गुरुजी को देखकर मैं कहीं खो सा गया था। उनकी खूबसूरत आंखें, उनमें डूबता ही जा रहा था। गुरुजी के चेहरे का नूर मुझे एक जबरदस्त नशा दे रहा था। शायद शायद ये वही नशा था जिसका जिक्र मेरे दोस्त परमिंदर ने किया था। गुरुजी ने गुरुजी ने हमें उस दिन स्पोर्ट्स के टिप्स दिए, ढेर सारी बातें की और आशीर्वाद दिया। उस दिन मैंने रूहानियत का वो नशा किया था जो कभी ना उतरने वाला था।
गुरुजी के बताए टिप्स को फॉलो करना शुरू किया और पूरी एकाग्रता के साथ ब्रह्मचर्य का पालन करते हुए प्रैक्टिस करनी शुरू की। मुझे पता ही नहीं चला कब मैं डिस्ट्रिक्ट, डिस्ट्रिक्ट से स्टेट, स्टेट से नेशनल और नेशनल से इंटरनेशनल खेल गया। मेरे साथी खिलाड़ी मेरे साथी खिलाड़ी अक्सर मुझसे पूछते कि तेरा कोच कौन है, तू ये नई नई तकनीक कहां से सीखता है? तो मैं बड़े फक्र से अपने पापा कोच का नाम लेता, संत डॉक्टर Gurmeet Ram Rahim Singh Ji Insan मेरे कोच हैं। नशे से नशे से इंटरनेशनल प्लेयर का सफर देखा है मैंने, और मैं दावे के साथ कह सकता हूं कि अगर हमें हमारे घरों को, इस समाज को, इस देश को नशे से बर्बाद होने से बचाना है तो हमें गुरुजी की चलाई मुहिम डेप्थ कैंपेन में आहुति डालनी ही होगी। सिर्फ गुरुजी की यह मुहिम डेप्थ कैंपेन से ही नशे रूपी दैत्य को इस देश से भगाया जा सकता है। इन हाथों से इन हाथों से नशे को छुड़वाकर गोल्ड मेडल थमा दिए, मैं क्यों ना जाऊं सच्चे सौदे।
ਮੈਨੂੰ ਜਲੀਲਤਾ ਦੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਚੋਂ ਕੱਢ ਕੇ ਮੇਰਾ ਹੱਸਦਾ ਖੇਡਦਾ ਪਰਿਵਾਰ ਬਣਾ ਦਿੱਤਾ, ਮੈਂ ਕਿਉਂ ਨਾ ਜਾਵਾਂ ਸੱਚੇ ਸੌਦੇ।
ਮੇਰੇ ਮਰਦੇ ਬੱਚੇ ਨੂੰ ਖੂਨਦਾਨ ਦੇ ਕੇ ਜਾਨ ਬਚਾਤੀ, ਮੈਂ ਕਿਉਂ ਨਾ ਜਾਵਾਂ ਸੱਚੇ ਸੌਦੇ।
ਮੇਰੇ ਕੱਲੇ ਦੇ ਡੇਰੇ ਜਾਣ ਤੋਂ ਸਾਰੀਆਂ ਕੁਲਾਂ ਦੀ ਗਾਰੰਟੀ ਲੈਂਦਾ ਹੈ, ਮੈਂ ਕਿਉਂ ਨਾ ਜਾਵਾਂ ਡੇਰੇ ਸੱਚੇ ਸੌਦੇ।
मेरे घर को नरक से स्वर्ग बना दिया, मैं क्यों ना जाऊं सच्चे सौदे।
ਇੱਕ ਸਾਈਕਲ ਲੈਣ ਤੱਕ ਦੀ ਔਕਾਤ ਨਹੀਂ ਸੀ ਮੇਰੀ, ਮੈਨੂੰ ਜਹਾਜ਼ਾਂ ਦੀ ਸੈਰ ਕਰਾਤੀ, ਮੈਂ ਕਿਉਂ ਨਾ ਜਾਵਾਂ ਸੱਚੇ ਸੌਦੇ।
ਜੇ ਮੇਰੇ ਕੁਝ ਦਿਨ ਸੇਵਾ ਨਾਲ ਮੇਰੀ ਫਸਲ ਦੁੱਗਣੀ ਹੋ ਸਕਦੀ ਹੈ ਤਾਂ ਮੈਂ ਕਿਉਂ ਨਾ ਜਾਵਾਂ ਸੱਚੇ ਸੌਦੇ।
ਅਬਲਾ ਤੋਂ ਸਬਲਾ ਬਣਾ, ਬੇਟੀਆਂ ਤੋਂ ਵੰਸ਼ ਲਾਤਾ, ਮੈਂ ਕਿਉਂ ਨਾ ਜਾਵਾਂ ਡੇਰੇ ਸੱਚੇ ਸੌਦੇ।
लेकिन लेकिन फिर भी चंद लोगों को लगता है शायद हम झूठ बोलते हैं। मैं मैं कोई सफाई नहीं देना चाहूंगा, लेकिन हां, हम सबके दिलों की एक सांझी बात जरूर कहना चाहूंगा। ਹੋਏ ਲੋਕੀ ਕਹਿੰਦੇ ਠੱਗੀ ਹੈ ਤੇ ਠੱਗੀ ਰਹਿਣ ਦੇ।
ਹੋ ਲੋਕੀ ਕਹਿੰਦੇ ਠੱਗੀ ਐ ਤਾਂ ਠੱਗੀ ਰਹਿਣ ਦੇ।
ਉਹ ਲੋਕੀ ਕਹਿੰਦੇ ਠੱਗੀ ਐ ਤਾਂ ਠੱਗੀ ਰਹਿਣ ਦੇ।
ਸਾਡੀ ਜਿੱਥੇ ਲੱਗੀ ਐ ਤੂੰ ਲੱਗੀ ਰਹਿਣ ਦੇ। ਸਾਡੀ ਜਿੱਥੇ ਲੱਗੀ ਐ ਤੂੰ ਲੱਗੀ ਰਹਿਣ ਦੇ। ਸਾਡੀ ਜਿੱਥੇ ਲੱਗੀ ਐ ਤੂੰ ਲੱਗੀ ਰਹਿਣ ਦੇ।
जी हाँ, जोरदार तालियों से स्वागत कीजिए थे Shah Satnam ji group of institutions, Shah Satnam ji school colleges के वो बच्चे, वो स्टाफ मेंबर्स, इन्होंने बहुत बेहतरीन प्रस्तुति दी और बताया क्यों ना जाएं डेरे सच्चे सौदे। जब काम बन रहे हैं, नाम हो रहा है और चारों तरफ परिवार खुशहाल हो रहा है, तो क्यों ना जाएं डेरे सच्चे सौदे। और ये हर हाल मेरे ख्याल से हर किसी का है, जिस जिसका वो हाथ खड़े करके बता दो। लाखों करोड़ों की संख्या में लोग हैं, मेरे साथ आप बोलिए क्यों ना जाएं डेरे सच्चे सौदे। ये आवाज और बुलंद करके बोलिए, क्यों ना जाएं डेरे सच्चे सौदे। जब हमें इश्क वहां से मिल रहा है, खुशियां वहां से मिल रही है, परिवार का सब कुछ वहां से मिल रहा है, तो बताइए क्यों नहीं जाएं डेरे सच्चे सौदे। इस सवाल का जवाब आप सबको मिल गया। करोड़ों की संख्या में हाथ खड़े हैं और बहुत ही बेहतरीन प्रस्तुति यहां पर Shah Satnam ji group of institution की तरफ से। और दिल की धड़कन की जो रिवायत है वो भी पूज्य पिताजी के साथ ही चलती है। कहना चाहूंगा दो लाइनों में आपके दिल की बात, तुम आए तो मेरे इश्क में बरकत सी होने लगी है। हाँ, आज आपका दिन है, आप कर सकते हो। इश्क में बरकत करने ही आए हम आज। तुम आए हो तो मेरे इश्क में बरकत सी होने लगी है, चुपचाप रहता था मेरा दिल, अब हरकत सी होने लगी है। तो किस किस के दिल में हरकत है जरा बताओ जोर से, और किस किस का दिल जोर जोर से धड़क रहा है ये भी बताओ जोर से, और किस किस का दिल इन नीली समंदर सी आंखों में खो गया है ये भी बताओ जोर से। तो ये त्योहार ये त्योहार अभी अभी बहुत आगे बढ़ेगा, खुशियों का ये समंदर लगातार बढ़ता जाएगा। हर तरफ सुरूर है, हर तरफ सैलाब है खुशियों का। और अब वक्त हो चला है उन लोगों को प्रेम निशाने देने का जो बेपरवाह शाह मस्ताना जी महाराज के चेताए हुए थे, वो शाह सतनाम जी धाम में सरसा में बैठे हैं। तो मैं पूज्य पिताजी से दरख्वास्त करूंगा कि एक प्रेम निशानी जो हर भंडारे में उनको दी जाती है वो उन्हें प्रदान करें। धन्यवाद।
जी। तो आ, Dera Sacha Sauda शाह सतनाम जी धाम शाह मस्तान जी धाम सरसा में वो निशानी दी जा रही है जो साईं मस्ताना जी के समय से बुराइयां छोड़ के, नशे छोड़ के राम नाम से जुड़े हैं। तो वो बच्चे हमारे सामने खड़े हैं। बहुत आशीर्वाद बेटा, बहुत आशीर्वाद आप सबको। ये हमारे वो पहले बच्चे हैं जो शुरुआत से जुड़े, तो आपको सबको बहुत आशीर्वाद। तो ये निश... आप निशानी लेना, बहुत आशीर्वाद, बहुत आशीर्वाद, आशीर्वाद। और बेटियों की तरफ भी हैं, कुछ बहनें आई हुई हैं, बेटियां आई हुई हैं। आशीर्वाद बेटा, आशीर्वाद।
ਧੰਨ ਧੰਨ ਸਤਿਗੁਰੂ ਤੇਰੇ ਹੀ ਅਸਰਾ। ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਵੀਰ ਜੀ ਤੁਹਾਡੇ ਬੇਟੇ ਬੇਟੀਆਂ ਵੱਲੋਂ ਨਾਰਾ ਕਬੂਲ ਕਰਿਓ ਜੀ, ਧੰਨ ਧੰਨ ਸਤਿਗੁਰੂ ਤੇਰਾ ਹੀ ਆਸਰਾ। ਲੋ ਵੀ ਜੀ ਤੁਹਾਡੇ ਅੱਗੇ ਪੰਜਾਬ ਦਾ ਲੋਕ ਸਾਜ਼, ਲੋਕ ਨਾਚ ਮਲਵਈ ਗਿੱਧਾ ਪੇਸ਼ ਕਰਨ ਜਾ ਰਹੇ ਹਾਂ ਜੀ। ਮਲਵਈ ਗਿੱਧਾ, ਮਲਵਈ ਗਿੱਧਾ।
ਹੈਲੋ ਹੈਲੋ। ਬੋਲੇ ਤਾਂ ਬੋਲੇ ਨੀ ਦਿਨ ਰਾਤ ਨੀ ਬਾਂਬੀਹਾ ਬੋਲੇ, ਬੋਲੇ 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 ਨੀ ਬਾਂਬੀਹਾ ਬੋਲੇ। ਯੂਪੀ ਦੇ ਦਰਬਾਰ ਸੱਚੇ ਸੌਦੇ ਦੇ ਦਰਬਾਰ ਨੀ ਬਾਬੀਹਾ ਬੋਲੇ, ਬੋਲੇ ਨੀ ਬਾਬੀਹਾ ਬੋਲੇ, ਬੋਲੇ ਨੀ ਬਾਬੀਹਾ ਬੋਲੇ, ਬੋਲੇ ਨੀ ਬਾਬੀਹਾ ਬੋਲੇ।
बोले यूपी दे दरबार दाता M S G दे बाहर नी बाबी हा बोले, बोले नी बाबी हा बोले, बोले नी बाबी हा बोले, बोले नी बाबी हा बोले। यूपी दे दरबार दाता M S G दे बाहर नी बाबी हा बोले, बोले नी बाबी हा बोले नी बाबी हा बोले, बोले नी बाबी हा बोले, बोले नी बाबी हा बोले। यूपी दे दरबार दाता M S G दे बाहर नी बाबी हा बोले, बोले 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 नी बाबी हा बोले।
Hello hello.
ਆਉਣ ਨੇਰੀਆਂ ਬਈ ਜਾਣ ਨੇਰੀਆਂ, ਆਉਣ ਨੇਰੀਆਂ ਬਈ ਜਾਣ ਨੇਰੀਆਂ, ਸਾਰੇ ਜੱਗ ਚ ਤਾਰੀਫਾਂ ਬਾਪੂ ਹੋਣ ਤੇਰੀਆਂ, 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 ਆਉਣ ਨੇਰੀਆਂ ਬਾਪੂ ਹੋਣ ਆਉਣ ਨੇਰੀਆਂ ਬਈ ਜਾਣ ਨੇਰੀਆਂ, ਆਉਣ ਨੇਰੀਆਂ ਬਈ ਜਾਣ ਨੇਰੀਆਂ, ਸਾਰੇ ਜੱਗ ਚ ਤਾਰੀਫਾਂ ਬਾਪੂ ਹੋਣ ਤੇਰੀਆਂ, ਸਾਰੇ ਜੱਗ ਚ ਤਾਰੀਫਾਂ ਬਾਪੂ ਹੋਣ ਤੇਰੀਆਂ, ਸਾਰੇ ਜੱਗ ਚ ਤਾਰੀਫਾਂ ਬਾਪੂ ਹੋਣ ਤੇਰੀਆਂ, ਸਾਰੇ ਜੱਗ ਚ ਤਾਰੀਫਾਂ ਬਾਪੂ ਹੋਣ ਤੇਰੀਆਂ।
ਸੁਣ ਕੇ ਕਈਆਂ ਦੇ ਨੇ ਲੱਗੇ ਮੂੰਹ ਨੂੰ ਦੱਸੀ ਤਾਲੇ ਜੀ, ਸੁਣ ਕੇ ਕਈਆਂ ਦੇ ਸੀ ਲਾਗੇ ਮੂੰਹ ਨੂੰ ਸੱਚੀ ਤਾਲੇ ਜੀ,
ਕਈਆਂ ਦੇ ਸੀ ਲੱਗੇ ਮੂੰਹ ਨੂੰ ਸੱਚੀ ਤਾਲੇ ਜੀ।
ਡੇਰੇ ਯੂਪੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆ ਕੇ ਸੰਤ ਹਸਰਸੇ ਵਾਲੇ ਜੀ,
ਡੇਰੇ ਯੂਪੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆ ਕੇ ਸੰਤ ਹਸਰਸੇ ਵਾਲੇ।
ਇਹਦੀ ਸੰਤ ਦੀ ਮਹਿਮਾ ਨਿਆਰੀ,
ਇਹਦੀ ਸੰਤ ਦੀ ਮਹਿਮਾ ਨਿਆਰੀ,
ਤਾਈਓ ਬਾਹਰ ਆਇਆ ਕਈ ਵਾਰੀ,
ਤਾਈਓ ਬਾਹਰ ਆਇਆ ਕਈ ਵਾਰੀ।
ਗੱਲਾਂ ਕਰਦੀ ਦੁਨੀਆ ਸਾਰੀ ਜੀ, ਬੰਬੀ ਹਾ ਬੋਲੇ,
ਬੋਲੇ ਬਈ ਬੰਬੀ ਹਾ ਬੋਲੇ,
ਬੱਲੇ ਜੀ ਬੰਬੀ ਹਾ ਬੋਲੇ,
ਬੋਲੇ ਜੀ ਬੰਬੀ ਹਾ ਬੋਲੇ, ਬੋਲੇ ਜੀ ਬੰਬੀ ਹਾ ਬੋਲੇ।
शास्त्र नाम जी है प्रगटाया,
ਨੂੰ ਆਪਣਾ ਨਾਮ ਬਣਾਇਆ,
शास्त्र नाम जी है प्रगटाया,
ਨੂੰ ਆਪਣਾ ਨਾਮ ਬਣਾਇਆ,
ਰੱਬ ਦਾ ਰੂਪ ਬਣਾਇਆ।
शास्त्र नाम जी है प्रगटाया,
ਸੰਤ ਨੂੰ ਆਪਣਾ ਰੂਪ ਬਣਾਇਆ।
ਹੈ ਜੀ ਬੱਬਰ ਸ਼ੇਰ ਬਣਾਇਆ ਜੀ ਬੰਬੀ ਹਾ ਬੋਲੇ,
ਬੋਲੇ ਜੀ ਬੰਬੀ ਹਾ ਬੋਲੇ,
ਬੱਲੇ ਜੀ ਬੰਬੀ ਹਾ ਬੋਲੇ,
ਬੋਲੇ ਜੀ ਬੰਬੀ ਹਾ ਬੋਲੇ।
ਜਗਤੇ ਸੱਚਾ ਸੌਦਾ ਸਜਾਊ, ਜਗਤੇ ਸੱਚਾ ਸੌਦਾ ਸਜਾਊ, ਹੁਣ ਇਹ ਆਲ ਵਰਲਡ ਵਿੱਚ ਛਾਊ ਜੀ ਬੰਬੀ ਹਾ ਬੋਲੇ,
ਬੋਲੇ ਜੀ ਬੰਬੀ ਹਾ ਬੋਲੇ, ਬੋਲੇ ਜੀ ਬੋਲੇ ਜੀ ਬੰਬੀ ਹਾ ਬੋਲੇ,
ਬੱਲੇ ਜੀ ਬੰਬੀ ਹਾ ਬੋਲੇ, ਬੱਲੇ ਜੀ ਬੰਬੀ ਹਾ ਬੋਲੇ।
ਬੋਲੇ ਜੀ ਬੰਬੀ ਹਾ ਬੋਲੇ।
ਏ ਹਾ ਏ ਹਾ। ਉਹ ਪਾਉਣਾ ਭੰਗੜਾ ਨੱਚਣਾ ਰੂਹ ਸਾਡੀ, ਉਹ ਅਸੀਂ ਵਾਸੀ ਦੇਸ਼ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਹਾਂ। ਉਹ ਨੱਚ ਨੱਚ ਕੇ ਧੂੜਾਂ ਪੱਟ ਦਈਏ
ਹਾਂ ਬੱਲੇ ਬਈ ਸਦਕੇ ਜਾਵਾਂ,
ਜੀ, ਉਂਝ ਲੱਗਦੇ ਫੁੱਲ ਗੁਲਾਬ ਦੇ ਹਾਂ।
ਆ ਬੱਲੇ ਬੱਲੇ ਬਈ
ਲਓ ਜੀ, ਪੇਸ਼ ਹੈ ਪੰਜਾਬ ਦਾ ਮਰਦਾਨਾ ਲੋਕ ਨਾਚ ਭੰਗੜਾ ਭੰਗੜਾ ਭੰਗੜਾ।
ਭੰਗੜਾ ਭੰਗੜਾ।
ਹੋ ਜਿੱਥੇ ਸਾਡਾ ਯਾਰ ਜਾਂਦਾ ਖੜ ਬਈ, ਉੱਥੇ ਖੜੀਆਂ ਜੋ ਸਾਰੀਆਂ ਹੀ ਰੂਹਾਂ ਤਾਰਦਾ। ਹੋ ਜਿੱਥੇ ਸਾਡਾ ਯਾਰ ਜਾਂਦਾ ਖੜ ਬਈ, ਉੱਥੇ ਖੜੀਆਂ ਜੋ ਸਾਰੀਆਂ ਹੀ ਰੂਹਾਂ ਤਾਰਦਾ। ਛਾਤੀ ਸ਼ੇਰ ਨਾਲੋਂ ਚੌੜੀ ਰੋਬ ਅੱਤ ਦਾ, ਛਾਤੀ ਸ਼ੇਰ ਨਾਲੋਂ ਚੌੜੀ ਰੋਬ ਅੱਤ ਦਾ, ਤਾਈਓ ਕਾਲ ਵੀ ਐ ਦੇਖ ਦੇਖ ਧਾਹਾਂ ਮਾਰਦਾ। ਹੋ ਜਿੱਥੇ ਸਾਡਾ ਯਾਰ ਜਾਂਦਾ ਖੜ ਵੀ, ਉੱਥੇ ਖੜੀਆਂ ਜੋ ਸਾਰੀਆਂ ਹੀ ਰੂਹਾਂ ਤਾਰਦਾ। ਜਿੱਥੇ ਸਾਡਾ ਯਾਰ ਜਾਂਦਾ ਖੜ ਵੀ, ਉੱਥੇ ਖੜੀਆਂ ਜੋ ਸਾਰੀਆਂ ਹੀ ਰੂਹਾਂ ਤਾਰਦਾ।
ਵਾਹ ਜੀ ਵਾਹ।
ਪੁਰੇ ਸਲਾਵਤ ਡੇਰੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਪ੍ਰੇਮੀ ਸੀ ਰਹਿੰਦਾ। ਇੱਕ ਦਿਨ ਸਾਧੂ ਪੱਖੋਂ ਤਾਈ ਉੱਠ ਸਵੇਰੇ ਕਹਿੰਦਾ, ਤੂੰ ਤਾਂ ਉਸ ਦਾ ਪੁੱਤਰ ਮੇਰੀ ਬਿਗੜੀ ਨੂੰ ਬਣਾ ਦੇ, ਹੋਰ ਕੁਝ ਨਹੀਂ ਮੰਗਦਾ ਤੈਥੋਂ ਬਸ ਇੰਨਾ ਫਰਮਾ ਦੇ, ਦੱਸ ਕਦੋਂ ਆਊਗਾ, ਉਹ ਦੱਸ ਕਦੋਂ ਆਊਗਾ ਮੇਰਾ ਸਰਸੇ ਵਾਲਾ ਮਾਹੀ, ਕਿੱਦਣ ਸਤਸੰਗ ਲਾਊਗਾ ਇੱਥੇ ਬੱਬਰ ਸ਼ੇਰ ਇਲਾਹੀ, ਦੱਸ ਕਦੋਂ ਆਊਗਾ ਮੇਰਾ ਸਰਸੇ ਵਾਲਾ ਮਾਹੀ। ਬੇਬੇ ਨਾਲ ਕੰਮ ਕਰਾਉਣਾ, ਬਾਪੂ ਨਾਲ ਫੋੜ ਚਲਾਉਣਾ, ਘਰ ਦਾ ਸਭ ਕੰਮ ਮੁਕਾ ਕੇ ਖੇਤਾਂ ਵਿੱਚ ਹਲ ਵੀ ਵਾਹੁਣਾ।
ਓ ਜਿਉਂਦਾ
ਆ ਬੇਬੇ ਨਾਲ ਕੰਮ ਕਰਾਉਣਾ, ਬਾਪੂ ਨਾਲ ਫੋੜ ਚਲਾਉਣਾ, ਘਰ ਦਾ ਸਭ ਕੰਮ ਮੁਕਾ ਕੇ ਖੇਤਾਂ ਵਿੱਚ ਹਲ ਵੀ ਵਾਹੁਣਾ। ਆਉਣਾ ਨੀ ਦੁਬਾਰਾ ਸਮਾਂ ਲੰਘਿਆ ਉਹ ਦੌਰ ਦਾ, ਭੁੱਲਦਾ ਨੀ ਚੇਤਾ ਯਾਰੋ ਬਾਪੂ ਵਾਲੇ ਫੋੜ ਦਾ, ਭੁੱਲਦਾ ਨੀ ਚੇਤਾ ਯਾਰੋ ਬਾਪੂ ਵਾਲੇ ਫੋੜ ਦਾ। ਬਚਪਨ ਦੀ ਯਾਦ ਅਵੱਲੀ ਚੇਤੇ ਆਵੇ ਕੱਲੀ ਕੱਲੀ, ਬੱਚੇ ਸੀ ਖੇਡੀ ਜਾਂਦੇ ਢੱਠੇ ਵੱਲ ਮੁੱਕੀ ਚੱਲੀ।
ਓਏ ਹੋਏ, ਓ ਬਾਤ ਜਿਉਂਦੇ ਰਹੋ। ਵਾਹ ਜੀ ਵਾਹ।
ਬਚਪਨ ਦੀ ਯਾਦ ਅਵੱਲੀ ਚੇਤੇ ਆਵੇ ਕੱਲੀ ਕੱਲੀ, ਬੱਚੇ ਸੀ ਖੇਡੀ ਜਾਂਦੇ ਢੱਠੇ ਵੱਲ ਮੁੱਕੀ ਚੱਲੀ। ਹੋ ਲੱਗਦਾ ਸੀ ਪਤਾ ਉਦੋਂ ਹਿੱਕ ਵਾਲੇ ਜ਼ੋਰ ਦਾ, ਭੁੱਲਦਾ ਨੀ ਚੇਤਾ ਯਾਰੋ ਬਾਪੂ ਵਾਲੇ ਫੋੜ ਦਾ, ਭੁੱਲਦਾ ਨੀ ਚੇਤਾ ਯਾਰੋ ਬਾਪੂ ਵਾਲੇ ਫੋੜ ਦਾ, ਭੁੱਲਦਾ ਨੀ ਚੇਤਾ ਯਾਰੋ ਬਾਪੂ ਵਾਲੇ ਫੋੜ ਦਾ।
ਸੋ ਵਾਹ ਜੀ ਵਾਹ। ਕਹਿੰਦਾ ਮਿਸ਼ਰੀ ਮਿੱਠੀ ਤੇ ਮਿੱਠੀ ਖਜੂਰ ਮਿੱਠੀ, ਕਿ ਮਿਸ਼ਰੀ ਮਿੱਠੀ ਤੇ ਮਿੱਠੀ ਖਜੂਰ ਮਿੱਠੀ, ਇਸ ਤੋਂ ਮਿੱਠੀ ਗੁਲਕੰਦ ਗੁਲਾਬ ਦੀ ਏ। ਇਹਨਾਂ ਸਭਨਾਂ ਤੋਂ ਮਿੱਠਾ ਸ਼ਹਿਦ ਹੁੰਦਾ ਤੇ ਬੋਲੀ ਸ਼ਹਿਦ ਤੋਂ ਮਿੱਠੀ ਸ਼ਾਹੇ ਸ਼ਹਿਨਸ਼ਾਹ ਦੀ ਤੇ ਬੋਲੀ ਸ਼ਹਿਦ ਤੋਂ ਮਿੱਠੀ ਸ਼ਾਹੇ ਸ਼ਹਿਨਸ਼ਾਹ ਦੀ ਏ। ਲਓ ਜੀ, ਕਹਿੰਦਾ ਪੇਸ਼ ਕਰਨ ਲੱਗੇ ਆ ਪੰਜਾਬ ਦਾ ਫੋਕ ਰੰਗ
ਜੱਗਾ।
ਜੱਗਾ।
ਬਾਪੂ ਹੋ ਗਿਆ ਸਲਮ ਲੱਗੇ ਗੱਭਰੂ, ਬਾਪੂ ਹੋ ਗਿਆ ਹੋ ਗਿਆ ਸਲਮ ਲੱਗੇ ਗੱਭਰੂ, ਲੱਗੇ ਮਸਾਂ ਸੋਲਾਂ ਸਾਲ ਦਾ, ਕਰ ਮਿਹਨਤਾਂ ਮਿਹਨਤਾਂ ਬਣਾਈ ਐ ਬੋਡੀ, ਕਈ ਕਈ ਗੇਮਾਂ ਖੇਡਦਾ ਲੁੱਕ ਲੁੱਕ ਚ, ਲੁੱਕ ਵਿੱਚ ਘੈਂਟ ਬੜਾ ਲੱਗਦਾ, ਯੰਕੀਆ ਸਟਾਈਲ ਜੱਟ ਦਾ ਵਰ ਵੱਲ ਚ।
ਵਾਲੀਬਾਲ ਚ ਘੁਮਾ ਕੇ ਬਾਲ ਮਾਰਦਾ ਜੀ, ਵਾਲੀਬਾਲ ਚ ਬਾਲ ਚ ਘੁਮਾ ਕੇ ਬਾਲ ਮਾਰਦਾ, ਮੂਹਰਲੇ ਤੋਂ ਉੱਟੀ ਜਾਂਦੀ ਨਾ ਸ਼ੂਟ ਵੱਟ ਕੇ ਵੱਟ ਕੇ ਜਦੋਂ ਜੀ ਸ਼ਾਟ ਮਾਰਦਾ, ਦਰਸ਼ਕ ਲਾਉਣ ਤਾੜੀਆਂ ਬਥੇਰੀਆਂ ਬਥੇਰੀਆਂ।
ਉਹ ਨਹੀਂ ਓ ਬਾਪੂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਜੀ ਰੀਸਾਂ ਤੇਰੀਆਂ, ਨਹੀਂ ਓ ਬਾਪੂ ਜੱਗ ਵਿੱਚ ਜੀ ਰੀਸਾਂ ਤੇਰੀਆਂ, ਨਹੀਂ ਓ ਬਾਪੂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਜੀ ਰੀਸਾਂ ਤੇਰੀਆਂ, ਨਹੀਂ ਓ ਬਾਪੂ ਜੱਗ ਵਿੱਚ ਜੀ ਰੀਸਾਂ ਤੇਰੀਆਂ।
ਦੇ ਬੱਲੇ ਸ਼ਾਵਾ
ਸ਼ਾਵਾ।
ਆਜਾ ਬਈ ਓਏ।
ਹੋ ਬਾਪੂ ਆ ਗਿਆ ਤੇ ਮਿਲਣ ਵਧਾਈਆਂ ਬਈ, ਬਾਪੂ
ਆ ਗਿਆ
ਆ ਗਿਆ
ਆ ਗਿਆ ਤੇ ਮਿਲਣ ਵਧਾਈਆਂ, ਸਾਡੀ ਤਾਂ ਦੀਵਾਲੀ ਬਣ ਗਈ ਦੀਵੇ ਖੁਸ਼ੀ ਦੇ ਖੁਸ਼ੀ ਦੇ ਦਿਲਾਂ ਵਿੱਚ ਬਲਦੇ ਤੇਲ ਪਾਇਆ ਮਸਤੀ ਦਾ, ਬੱਤੀ ਪਿਆਰ ਦੀ ਪਿਆਰ ਦੀ ਸ਼ੌਂਕ ਨਾਲ ਵੱਟਿਆ ਤੇ ਤੀਲੀ ਬਾਲੀ ਗੁਰੂ ਪਿਆਰ ਦੀ।
ਖੁਸ਼ੀ ਦੇ ਪਿਆਰ ਦੀ
ਹੁਣ ਸੰਗਤਾਂ ਸੰਗਤਾਂ ਦੀ ਸੰਗਤਾਂ ਦੀ ਨਿੱਤ ਹੀ ਦੀਵਾਲੀ, ਖੁਸ਼ੀਆਂ ਦੇ ਲਹਿਰ ਲਾਈਆ, ਅਸ਼ਕੇ ਅਸ਼ਕੇ ਵੀ ਮੇਰੇ ਸੋਹਣੇ ਸਤਿਗੁਰ ਤੋਂ ਜਾਵਾਂ ਸਦਕੇ,
ਸੋਹਣੇ ਸਤਿਗੁਰ ਤੋਂ ਜਾਵਾਂ ਸਦਕੇ,
ਸੋਹਣੇ ਸਤਿਗੁਰ ਤੋਂ ਜਾਵਾਂ ਸਦਕੇ, ਹੋ ਮੇਰੇ ਸੋਹਣੇ ਸਤਿਗੁਰ ਤੋਂ ਜਾਵਾਂ ਹੋ ਸਦਕੇ।
ਸਦਕੇ,
ਹੋ ਹੋ
ਜਾਵਾਂ ਸਦਕੇ ਮੇਰੇ ਸੋਹਣੇ ਸਤਿਗੁਰ ਦੇ। ਵਾਹ ਜੀ ਵਾਹ। ਕਹਿੰਦਾ ਸਾਰੇ ਜਾਣੇ ਸੋਹਣੇ ਸੋਹਣੇ ਬਣ ਕੇ ਆਇਓ, ਕਿ ਪਿਤਾ ਜੀ ਵੀ ਸੋਹਣੇ ਸੋਹਣੇ ਬਣ ਕੇ ਆਏ, ਕਿ ਤੁਹਾਡੇ ਲਈ ਇੱਕ ਸ਼ੇਰ ਆ ਕਿ ਸੋਹਣਿਆਂ ਦੀ ਯਾਰੋ ਹਰ ਚੀਜ਼ ਸੋਹਣੀ ਹੁੰਦੀ।
ਵਾਹ ਜੀ ਵਾਹ।
ਕਿ ਸੋਹਣਿਆਂ ਦੀ ਯਾਰੋ ਹਰ ਚੀਜ਼ ਸੋਹਣੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਇਹਨਾਂ ਵੱਲ ਜਾਂਦਾ ਬੂਹਾ ਬੀਹੀ ਤੇ ਦਹਲੀਜ਼ ਸੋਹਣੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ। ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਘਰਾਂ 'ਚ ਸੋਹਣੇ ਹੋਣ ਬਸਦੇ, ਕੰਧਾਂ ਤੇ ਬਨੇਰੇ ਸਦਾ ਰਹਿਣ ਹੱਸਦੇ, ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਤਾਂ ਹੈਲੋ ਹਾਏ ਪਲੀਜ਼ ਸੋਹਣੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ। ਕਿ ਸੋਹਣਿਆਂ ਦੀ ਯਾਰੋ
ਹਰ ਚੀਜ਼ ਸੋਹਣੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ।
ਸੋ ਲਓ ਜੀ, ਕਹਿੰਦਾ ਹੁਣ ਪੇਸ਼ ਕਰਨ ਜਾ ਰਹੇ ਆ ਪੰਜਾਬ ਦੀਆਂ ਫੋਕ ਬੋਲੀਆਂ ਤੇ ਲੋਕ ਸਾਜ਼ਾਂ ਦਾ ਸੁਮੇਲ, ਮਲਵਈ ਗਿੱਧਾ, ਮਲਵਈ ਗਿੱਧਾ, ਮਲਵਈ ਗਿੱਧਾ।
ਚੱਕ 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 ਦਵਾਡਾ।
ਤੋੜਾ ਵੀ ਤੋੜਾ ਵੀ ਹੈ ਆਜਾ ਹੈ। ਉਹ ਸਰਦਾ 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 ਵੀ ਸਰਸੇ ਵਾਲੇ ਸੰਤਾਂ ਦੇ ਮੈਂ ਰਿਹਾ ਸੀ ਗੁਰਮੁਖੀ, ਕਹਿੰਦਾ ਮੈਂ ਰਿਹਾ ਸੀ ਗੁਰਮੁਖੀ, ਪੜਦਾ ਵੀ ਨਿਤਨੇਮ ਰੋਜ਼ ਕਰਦਾ, ਮਾੜੇ ਬੰਦੇ ਦੇ ਕੋਲ ਨਾ ਖੜਦਾ, ਮਾੜੇ ਬੰਦੇ ਦੇ ਕੋਲ ਨਾ ਖੜਦਾ ਵੀ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਫੁੱਲ ਟੁੱਟ ਜੇ ਕਹਿੰਦਾ ਮੁੜ ਕੇ ਵੇਲ ਨਹੀਂ ਚੜਦਾ, ਉਹ ਮੁੜ ਕੇ ਵੇਲ ਨਹੀਂ ਚੜਦਾ, ਨਾ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਦਾ ਲੈ ਕੇ ਕਿਤੇ ਵਿੱਚ ਵੜਦਾ, ਨਾ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਦਾ ਲੈ ਕੇ ਕਿਤੇ ਵਿੱਚ ਵੜਦਾ, ਨਾ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਦਾ
ਲੈ ਕੇ ਕਿਤੇ ਵਿੱਚ ਵੜਦਾ, ਨਾ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਦਾ ਲੈ ਕੇ ਕਿਤੇ ਵਿੱਚ ਵੜਦਾ, ਨਾ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਦਾ ਲੈ ਕੇ ਕਿਤੇ ਵਿੱਚ ਵੜਦਾ, ਨਾ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਦਾ।
ਹੋ ਮੋੜ ਤੇ ਜਾਣਦੇ ਬੱਲੇ ਸਵਾਏ ਹੋ ਹਮ ਥੇ ਹਮ ਹੈ ਹਮ ਹੀ रहेंगे, ਇਹ ਹੀ ਬਚਨ ਫਰਮਾਏ ਜੀ। ਪਹਿਲਾ ਸੀਗਾ ਬੂੰਦ ਬੂੰਦ, ਆ ਪਹਿਲਾ ਸੀਗਾ ਬੂੰਦ ਬੂੰਦ, ਹੁਣ ਸਮੁੰਦਰ ਲੈ ਕੇ ਆਏ ਮੇਰੇ ਪਾਪਾ ਜੀ, ਬਰਨਾਵਾ ਡੇਰੇ ਲਾਏ
ਓ ਬੱਲੇ, ਮੇਰੇ ਪਾਪਾ ਜੀ, ਬਰਨਾਲਾ ਡੇਰੇ ਲਾਏ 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 ਮੇਰੇ ਪਾਪਾ ਜੀ।
ਮੋੜ ਕੇ ਜਾਣ
ਕੇ ਬੱਲੇ
ਹੋ ਕਹਿੰਦੇ ਜਿਹੜੇ ਗਈ ਗੱਲ ਹੁਣ ਬਾਬਾ ਬਾਹਰ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦਾ ਬਈ, ਕੰਨ ਖੋਲ ਲੋ ਨਿੰਦ ਕੋ ਸਾਰੇ, ਕੰਨ ਖੋਲ ਕੋ ਨਿੰਦ ਕੋ ਸਾਰੇ, ਆਉਣ ਨੂੰ ਦੇਰ ਨਹੀਂ ਲਾਉਂਦਾ ਬਈ, ਪਰਮਾਨੈਂਟ ਹੀ ਆਊ
ਬਈ ਸਹੀ ਗੱਲ, ਹਾਏ ਹਾਏ,
ਹੋ ਪਰਮਾਨੈਂਟ ਹੀ ਆਊ ਛੇਤੀ। ਸੌ ਦੀ ਇੱਕ ਸਗਾਉਂਦਾ ਮੇਰਾ ਮਾਲਕ ਜੀ, ਭੈਣ ਪਾਉਂਦਾ ਮੇਰਾ ਮਾਲਕ ਜੀ,
ਸੋਨਿਆ ਦੇ ਸੁਣਾਉਂਦਾ ਮੇਰਾ ਮਾਲਕ ਜੀ, ਸੋਨਿਆ ਦੇ ਸੁਣਾਉਂਦਾ ਮੇਰਾ ਮਾਲਕ ਜੀ,
ਆਪਣੇ ਪੇਤ ਲਗਾਉਂਦਾ ਮੇਰਾ ਮਾਲਕ ਜੀ, ਆਪਣੇ ਪੇਤ ਲਗਾਉਂਦਾ ਮੇਰਾ ਮਾਲਕ ਜੀ, ਆਪਣੇ ਪੇਤ ਲਗਾਉਂਦਾ ਮੇਰਾ ਮਾਲਕ ਜੀ, ਆਪਣੇ ਪੇਤ ਲਗਾਉਂਦਾ
ਮੇਰਾ ਮਾਲਕ ਜੀ। ਓ ਬੱਲੇ ਸਵਾਹੇ ਆਜੋ।
ਹੋ ਪੰਜ ਸਾਲ ਹੋ ਗਏ ਸੀ ਅਸੀਂ ਕੋਈ ਤਿਉਹਾਰ ਨਾ ਮਨਾਇਆ, ਹੋ ਵਿਆਹ ਸ਼ਾਦੀ ਨਾ ਖੁਸ਼ੀ ਮਨਾਈ, ਹੋ ਨਾ ਹੀ ਦਿਲ ਪਰਚਾਇਆ ਵੀ ਸ਼ੁਗਲ ਮੇਲਾ ਨਾ ਕੀਤਾ ਖੁਸ਼ੀ ਵਿੱਚ, ਹੋ ਨਾ ਕੋਈ ਸੂਟ ਸਵਾਇਆ ਵੀ ਹੁਣ ਜਦ ਮੇਰਾ ਸ਼ਹਿਨਸ਼ਾਹ ਚੱਲ ਕੇ, ਹੋ ਹੁਣ ਜਦ ਮੇਰਾ ਸ਼ਹਿਨਸ਼ਾਹ ਚੱਲ ਕੇ ਯੂਪੀ ਡੇਰੇ ਵਿੱਚ ਆਇਆ ਵੀ ਲੱਡੂ ਜਲੇਬੀਆਂ ਭਾਲੇ ਨਾ ਥੇ
ਓ ਬੱਲੇ, ਓ ਬੱਲੇ ਬੱਲੇ, ਬੱਲੇ, ਓ ਬੱਲੇ ਬੱਲੇ ਬਈ,
ਹੋ ਲੱਡੂ ਜਲੇਬੀਆਂ ਭਾਲੇ ਨਾ ਥੇ ਆਉਂਦੇ, ਪ੍ਰੇਮੀਆਂ ਨੇ ਸਮਾਨ ਮਕਾਇਆ, ਹੁਣ ਸਾਡਾ ਹਰ ਦਿਨ ਹੀ ਅਸੀਂ ਤਿਉਹਾਰ ਬਣਾਇਆ, ਹੁਣ ਸਾਡਾ ਹਰ ਦਿਨ ਹੀ
ਅਸੀਂ ਤਿਉਹਾਰ ਬਣਾਇਆ, ਹੁਣ ਸਾਡਾ ਹਰ ਦਿਨ ਹੀ ਅਸੀਂ ਤਿਉਹਾਰ ਬਣਾਇਆ, ਹੁਣ ਸਾਡਾ ਹਰ ਦਿਨ ਹੀ ਅਸੀਂ ਤਿਉਹਾਰ ਬਣਾਇਆ, ਹੁਣ ਸਾਡਾ ਹਰ ਦਿਨ ਹੀ ਅਸੀਂ ਤਿਉਹਾਰ ਬਣਾਇਆ, ਹੁਣ ਸਾਡਾ ਹਰ ਦਿਨ ਹੀ ਅਸੀਂ ਤਿਉਹਾਰ ਬਣਾਇਆ, ਹੁਣ ਸਾਡਾ ਹਰ ਦਿਨ ਹੀ ਅਸੀਂ ਤਿਉਹਾਰ
ਅਸੀਂ ਤਿਉਹਾਰ ਬਣਾਇਆ, ਹੁਣ ਸਾਡਾ ਹਰ ਦਿਨ ਹੀ ਅਸੀਂ ਤਿਉਹਾਰ ਬਣਾਇਆ, ਹੁਣ ਸਾਡਾ ਹਰ ਦਿਨ ਹੀ ਅਸੀਂ ਤਿਉਹਾਰ ਬਣਾਇਆ, ਹੁਣ ਸਾਡਾ।
ਦਾਨ ਦਾਨ ਸਤਿਗੁਰੂ ਜੀ ਤੇਰਾ ਹੀ ਆਸਰਾ।
जोरदार तालियां हो जाए तो ये था पंजाब।
ਮਾਈਆ ਵੇ ਸਾਡੀ ਰਾਤਾਂ ਦੀ ਉੱਡ ਗਈ ਨੀ, ਜਦੋਂ ਦੀ ਤੇਰੇ ਨਾਲ ਲਾਈ ਆ ਵੇ, ਸਾਡੀ ਰਾਤਾਂ ਦੀ ਉੱਡ ਗਈ ਨੀ, ਜਦੋਂ ਦੀ ਤੇਰੇ ਨਾਲ ਲਾਈ ਆ।
ਨੀਂਦ ਜਦੋਂ ਦੀ ਤੇਰੇ ਨਾਲ ਲਾਈਆ ਮਾਈਆ, ਤੇਰੇ ਨਾਲ ਲਾਈਆ।
ਪਿਤਾ ਜੀ ਤੇਰੇ ਅਸਰਾ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਸੈਲਫੀ ਕਰਨੀ ਸੀ ਇੱਕ ਸੈਲਫੀ ਪਿਤਾ ਜੀ, ਇੱਕ ਪਲੀਜ਼ ਸੈਲਫੀ ਸੈਲਫੀ ਕਰਨੀ, ਸੈਲਫੀ ਇੱਕ।
Thank you ਪਿਤਾ ਜੀ।
चलो जी, आज तो इश्क भरपूर है यार, मंजूर बात हो रही है, सेल्फी की बात भी मंजूर हो गई है।
ਦਾਨ ਦਾਨ ਸਤਿਗੁਰੂ ਤੇਰਾ ਹੀ ਆਸਰਾ।
लो जी, एक बार हाथ ऊपर करके तालियां बजाओ। आज का दिन कितना बेहतरीन, कितना खुशनसीब आज का ये दिन। अपने गुरु को खुश कर ले तो इससे ऊपर क्या चाहिए, क्या हो सकता है।
ਪਿੱਛੇ ਪਿੱਛੇ ਪਿੱਛੇ। ਦਾਨ
इस
ਸਤਿਗੁਰੂ ਤੇਰਾ ਹੀ ਆਸਰਾ,
इस सेल्फी के फ्रेम में जो जो आएगा उसका चेहरा ही दमकता जाएगा।
ਹੀ ਆਸਰਾ।
सेल्फी का फ्रेम में एडजस्ट होते हुए सब कि मेरा भी थोड़ा सा तस्वीर आ जाए।
ਸਤਿਗੁਰੂ ਤੇਰਾ ਹੀ ਆਸਰਾ।
ਪਾਪਾ ਜੀ ਲਵ you, ਪਾਪਾ ਜੀ ਲਵ you.
ਸਤਿਗੁਰੂ ਤੇਰਾ ਹੀ ਆਸਰਾ।
ਪਾਪਾ ਜੀ ਬਹੁਤ ਸੋਹਣੇ ਲੱਗ ਰਹੇ ਹੋ।
ये खुश चेहरे मोबाइल में कैप्चर होते हुए सेल्फी के फ्रेम में कैप्चर हो गए हैं।
ਲਵ you ਪਿਤਾ ਜੀ, ਲਵ you ਸ਼ਹਿਨਸ਼ਾਹ।
बिल्कुल पंजाब के लिए एक बार जोरदार तालियां तो बनती है। पंजाब जहां की सांस्कृतिक विधा इस देश में सबसे अनूठा स्थान रखती है, इस दर पे इश्क की भरपाई भरपूर होती है, होती है ना।
इस दर पे इश्क की भरपाई भरपूर होती है, बड़ी बड़ी बीमारियां भी यहाँ दूर होती हैं। सीटियां तालियां बजा सकते हो तो बजा लो दीवानों, उनमें भी इबादत यहाँ मंजूर होती है। एक ऐसा दर जहां किलकारियां सीटियां बजाने से इबादत मंजूर हो रही हैं और चेहरे दमक रहे हैं, चेहरे खुश नसीब आज खुश हो रहे हैं। शाह मस्ताना जी महाराज का एक सौ इकतीसवां पावन पर्व जन्मदिन मना रहे हैं।
जी, सबको बहुत आशीर्वाद, बहुत आशीर्वाद बेटा, बहुत ही एक से बढ़ के एक। आ, आप लोग खुशी में कहते ना, एक प्यार की, एक मोहब्बत की आहुति डाल रहे हो, तो मालिक बहुत खुशियाँ दे, दया में रहमत से नवाजे। क्योंकि ये आहुति आमतौर पे दी जाती है तो वो जल जाती है, पर ओम हरि अल्लाह वाहिगुरु राम के नाम की जो आहुति होती है वो डालने से कई गुना बढ़ जाती है। उसकी खुशबू पूरे समाज को हरा भरा कर देती है। सबको आशीर्वाद।
तो प्रोग्राम को आगे बढ़ाते हैं और वक्त अब हो चला है, खुशबू बड़ी आ, महकी महकी सी आ रही है। और अब आपके लिए पूज्य पिताजी ने क्या भेजा होगा, थोड़ा गेस मारो। मुझे तो आवाज ही नहीं आई, थोड़ा गेस करो। जी हाँ, हलवा, वो भी मूंग का हलवा भी स्पेशल। तो मूंग के हलवे का प्रसाद अब आपके आ, सामने आ रहा है। और बहुत देर से यहाँ पीछे खुशबू आ रही थी, मुंह में पानी भी बार बार आ रहा था। हलवा मूंग का
जी। तो ये बच्चा जो पीछे जा रहा है, इसको रोकना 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 रोकना। आजा बेटा, आजा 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 आजा।
ये भी लम्हे हमें याद आ गए दोबारा, बीच में से किसी को बुलाना और उससे प्रसाद लेना।
आजा बेटा आजा, नहीं नहीं ऐसे आने दे उसको। जी
देखिए किस्मत किस्मत है, इसने सोचा था कि मैं प्रसाद खिलाऊंगा पिताजी को आज। देखिए यहाँ कोई किसी की बुकिंग नहीं होती, कोई किसी की फिक्सिंग नहीं होती, ये देख लीजिए आप। और भाई को देख के लगता है कि कोई फिक्सिंग हुई। आज किस्मत कितनी खुली हुई है, सुबह से ही नजारे पे नजारे आ रहे हैं। शाह मस्ताना जी, शाह सतनाम और पूज्य पिताजी का संगम आज यहां मिलता हुआ। ले लो। वो रूबरू भी याद आ गई, उस अचानक से लंगर मिला मंगा के खा लेना बीच में, और आपके कोट ने तो वो पुरानी यादें। तो यही संगम है, आज एक संगम है। इस संगम में खुशियां इतनी अच्छी हैं। और पिताजी जब आप हंसते हो ना तो आपके गाल जो है ना वो ऐसे ही हो जाते हैं।
आवाज आ रही है पीछे से? हाँ। अच्छा, कैसे होते हैं आप बताओ जरा। जी हाँ, लाल गुलाबी। चलो, आपने राजस्थान देखा, आपने Shah Satnam ji group of institutions भी देखे और आपने पंजाब भी देखा, तो सीधे आपको लिए चलते हैं देसा में देश हरियाणा, जड़ा दूध दही का खाना, यू से हमारा हरियाणा। तो सीधे ही हरियाणा की आपको सैर कराते हैं। क्या कह रहा है हरियाणा का ये कल्चरल फेस्ट, क्या कह रहा है ये हरियाणा की ये संस्कृति। हरियाणा एक ऐसा प्रदेश जहां विभिन्न प्रकार की संस्कृतियां मिलती हैं। कहीं सांग होता है तो कहीं रास, कहीं होती है रागनी तो कहीं होती है गान। तो यही एक परंपरा आज लेकर आ रहे हैं हरियाणा राज्य के ये कलाकार। जोरदार तालियों से एक बार स्वागत कीजिए। हरियाणवी संस्कृति से आपको रूबरू कराने और अपने मन की बात आज इस पावन पवित्र त्योहार पूज्य पिताजी के समक्ष एक शानदार बेहतरीन प्रोग्राम करने आ रही है हरियाणा की ये मंडली, जो एक अपना अनूठा एक प्रोग्राम आपके सामने लेकर आ रही है। तैयारियां करने में थोड़ा वक्त लग रहा है। देखिए, कहीं पर बिलोनी है तो कहीं पर गंडासा जिसे बोलते हैं गांव में, टोका मशीन। एक संस्कृति हरियाणा की जिसे जितना सहेज के रखें उतना ही कम, क्योंकि आज की इस मॉडर्न संस्कृति में जो स्थान हरियाणवी खोती जा रही है उसको एक बखूबी यहाँ जारी रखने का काम कर रहे हैं पूज्य पिताजी इस मंचन के माध्यम से। जहां हुआ हरि का आना, यूं से हमारा हरियाणा। तो जोरदार तालियों से स्वागत कीजिए हरियाणा का।
तू ही हे रब तू ही, तू ही अनंत में और तू ही ते गुण की खान। संत मुनि जन रट रहे तो धर सतगुरु तेरा ध्यान। प्रेमी सजनों, सबसे पहला हमारे खंडकिया की शान हमारे बाबू ने इस पावन अवतार दिवस की जमा बुकटे भर भर के मणमण की बधाई हो। लोगों, जन्मदिन तो सबके आवे हैं, पर हमारा बाबू का अवतार दिवस हम देश विदेश में बड़ी धूमधाम से मनाते हैं। क्यों? क्योंकि हमारे M S G बाबू ने हमारे नशे छुड़वाए, हमारी बुराइयां छुड़वाई और हमारी बेटियां का मान बढ़ाया, सच्चा दान करना सिखाया। और दान भी किसे? देह का दान, गुर्दा दान, खून दान, जिसे दान करने की कोई सोच भी नहीं सके था। लोगों का अचंभा है अक लोग सच्चा सौदा जाकर नशा क्यों कर छोड़ दें। बाबा ईसा के खुआवे है, के प्यावे है, अक लोग मिनट में नशा त्याग दे हैं। तो उसका जवाब देखियो एक भाई नशीली आंख्या ने, जो इंसान इन आंख्या ते पीले है ना, उसने और किसे नशे करने की जरूरत को ना। इसी बात पे क्या बता दिया भला। चाल नवाबी तेरे नैन नसीले, वाह तेरी क्या बात, गाम गुआंडम चर्चे तेरे, खड़े से सबके हाथ। हो चाल नवाबी तेरे नैन नसीले, वाह तेरी क्या बात, गाम गुआंड में चर्चे तेरे, खड़े से सबके हाथ। ओ बाबू तू से बड़ा बिंदास, ओ बाबू तू से बड़ा बिंदास, ओ बाबू तू से बड़ा बिंदास, ओ बाबू तू से बड़ा बिंदास। सभी साथ साथ गाएंगे, वन टू थ्री फोर। तू से बड़ा बिंदास, ओ बाबू तू से बड़ा बिंदास, ओ बाबू तू से बड़ा बिंदास, ओ बाबू तू से बड़ा बिंदास। रूप तेरे के चमके लागे होरी बड़ी खुबाते, मोक मारणिए निंदका की तो पूछे ना कोई जात। ओ बाबू तू से बड़ा बिंदास, ओ बाबू तू से बड़ा बिंदास, ओ बाबू तू से बड़ा बिंदास, ओ बाबू तू से बड़ा बिंदास। अरे गुरसरियाले नंबरदार का इकलौता तू छोरा, छह फुट का वो बब्बर शेर जणू शीशम का रे पोरा। गुरसरियाले नंबरदार का इकलौता तू छोरा, छह फुट का वो बब्बर शेर जणू शीशम का रे पोरा। चम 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 चमके लागे मोतिया बरगे दांत, गांव गुआंड में चर्चे तेरे खड़े से सबके हाथ। ओ बाबू तू से बड़ा बिंदास, ओ बाबू तू से बड़ा बिंदास, ओ बाबू तू से बड़ा बिंदास, ओ बाबू तू से बड़ा बिंदास। प्रेमी सजनों, सच्चे सौदे में वैसे तो हर तरह के लोग आते हैं। जिसके पास साइकिल है वो स्कूटर मांगना हुआ है। आकजे बाबा मने चेतक दे देना तो स्वाद आ जा। और जिस पर स्कूटर है ना वो गाड़ी मांगना हुआ है, और गाड़ी भी किसी बाबा फरारी दे देना, फरारी में एक बार बिठा दे तो इसका क्या घटे है, इस खातर की बड़ी बात है। और बहुत सारे मालिक के ऐसे प्यारे भी आवे हैं जो मालिक तय बस मालिक ने मांगना आवे हैं। अरे भोले मानसो, जब सरसाला रामधनी मिल गया ना तो चेतक फरारी सरारी तो आगे पाछे पानी भर दी अंडेगी। इसे बात पे सतगुरु के प्यारा ने के कह दिया, ओ सिरसा आले राम धनी मन चस्का एक तेरी यारी का। ओ सिरसा आले राम धनी मन चस्का एक तेरी यारी का। ना तमन ना तमन ना तमन चेतक चाहिए जी, ना चस्का लाल फरारी का। ना तमन चेतक चाहिए जी, ना चस्का लाल फरारी का। हो हो। तेरे ते तन मांगणिए तो तेरी रजा में रहा करे, दर दर मांगण आला ने तो सब बेसुकरा कया करे। तेरे ते तन मांगणिए तो तेरी रजा में रहा करे, दर दर मांगण आला ने तो सब बेसुकरा कया करे। तू बिन मांगे ही दे दे है, ओ हो हो हो, सही गंदा होगा। तू बिन मांगे ही दे दे है, सुन रखा है दिलदारी का। ना तमन चेतक चाहिए जी, ना चस्का लाल फरारी का। ना तमन चेतक चाहिए जी, ना चस्का लाल फरारी का। हो हो।
तालियां बजा के।
ओ तन्ने मिलन की खातर बापू हरियाणे ते आए सा, करते टिंडी कसार चूरमा तेरी खातर लाए सा।
करते टिंड कसार चूरमा तेरी खातर ल्याए सा। डटो रे रुक जा भी, आ गया होगा मुंह में पानी।
डटो रे,
कौन कौन ले आए हाथ खड़े करके बताओ, उठा के हाथ। तने मिलन की खातर बाबू हरियाणे ते आए सा, करते टिंड कसार चूरमा तेरी खातर लाए सा। हम करते टिंड कसार चूरमा तेरी खातर लाए सा।
भोग लगा ले
सावरिया, ओ हो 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 हो, भोग लगा ले सावरिया, मन मजा साया जायारी का।
मस्ताना चाहिए दी मन चस्का तेरी यारी का, सियासत नाम चाहिए दी मन चस्का तेरी यारी का, सियासत नाम चाहिए दी मन चस्का तेरी यारी का।
क्या मस्ताना
मने मेरा सतगुर चाहिए दी मन चस्का तेरी यारी का।
तो प्रेमी सजनों, आखिर में सबके दिल की बात, थारे सारा के जज्बात, जिसने किसी भी भूमिका की जरूरत नहीं है। और वादा है मेरा डॉक्टर MSG बाबू के इस दरबार में जमा सारे काचे काटांगे और बाजन दो रहे। एक छोटा नंबरदार नजरों दरबार करे से, एक छोटा नंबरदार नजरों दरबार करे से, नजरा दरबार करे से, कति दिल के रपार करे से, रहवो दोरे गात का यार नजरा तैवार करे से।
जमा कोयल की जू बोले अरे तेरा तेरा तोले, जमा मीठा रे मीठा बोले अरे तेरा तेरा तोले, गावे गीत जणू मल्हारे भवरा की डार फिरे से। लेरा गात गजब कर गोरा रयु जमोए कोचो छोरा, लेरा गात गजब का गोरा फिर जमाए काचा छोरा, लेरा गात गजब का गोरा फिर जमाए काचा छोरा, हंस के बात करे मेरे यार दुनिया तकरार करे से। वो तमान रखूब सतावे आर खो सके मक्खन खावे, वो तमान रखूब सतावे अरे खो सके टिंडी खावे, वो तमान रखूब सतावे अरे खो सके टिंडी खावे, हेर र आगे आगे लाल माँ पाछे पाछे फिरे से। बोल M S G दरबार की।
बहुत ही खूबसूरत और बहुत ही शानदार प्रस्तुति। एक बार जोरदार तालियों से स्वागत कीजिए।
बहुत बढ़िया बेटा, बहुत अच्छा, बहुत खूबसूरत, बहुत अच्छा, आशीर्वाद।
एक सेल्फी की और रिक्वेस्ट है हरियाणा से कि पंजाब ले गया सेल्फी तो हम कैसे पीछे।
हाँ जी गुरुजी, एक सेल्फी
हाँ जी, टिंडी गिलायो चूरमा।
बिल्कुल ले आए हैं गुरुजी।
हाँ हाँ जरूर बेटा, जरूर जरूर लेंगे, जरूर लेंगे
लव you पाजी, लव you.
तो सेल्फी टाइम अब हरियाणा के साथ। दमकते चेहरे, खुश नसीब ये चेहरे। एक बार फिर हरियाणा इस सेल्फी के पोस्चर में, इस कैमरे में फिक्स होता हुआ सेल्फी।
धन धन सतगुरु तेरा ही आसरा।
हरियाणा जहां दूध दही का खाना, अपने कल्चर के लिए जाने जाने वाला हरियाणा।
लव you पिताजी, लव you पिताजी, लव you.
बेहतरीन प्रस्तुति हरियाणा की,
जी। आशीर्वाद बेटा, आशीर्वाद दे देना।
बहुत ही बेहतरीन प्रस्तुति। एक बार जोरदार तालियां। चलो सेल्फी तो हरियाणा पंजाब के साथ हो गई है, हो गई है सेल्फी। तो आपकी तरफ से मैं कुछ बात बोल देता हूं। कुछ बातें हैं दिल में, इजाजत हो तो कर लूं क्या? आपकी तरफ से कर रहा हूं, थोड़ा गौर फरमाइएगा और आपकी आवाज जो आएगी उससे डिपेंड होगा। कुछ बातें हैं दिल में, इजाजत हो तो कर लूं क्या? हमारा मिजाज थोड़ा बिगड़ा बिगड़ा सा है, बहुत देख चुका हूं तुम्हें नजरों से, इजाजत हो तो बाहों में भर लूं क्या? तो करोड़ों लोगों करोड़ों लोगों की बाहें फैल रही हैं कि हाँ, ये त्योहार आज, खुशियों का ये त्योहार आज भंडारे के रूप में मनाते हुए। और अब मैं पूज्य पिताजी से रिक्वेस्ट करूंगा कि वो हमें अपने पावन वचनों से अनुग्रहित करें। धन धन सदगुरु तेरा ही आसरा।
जी तो प्यारी साध संगत जियो, जो भी यहाँ सेवादार बैठे हैं सामने लाइव पे बहुत ज़्यादा तादाद में साध संगत है और बीच बीच में हाईलाइट करके उनको दिखा रहे थे, बहुत बड़ी तादाद है, कई जगहों पे तो बहुत साध संगत बैठी हुई है। तो सबको बहुत बहुत आशीर्वाद जी। ये सरसा में है, आप देख सकते हैं बहुत बड़ी तादाद में साध संगत बैठी हुई है और बेटे बेटियां हमारे बहुत ही आशीर्वाद और जगह जगह पे ये नज़ारा नजर आ रहा है। तो सबसे पहले साईं मस्ताना जी महाराज के पाक पवित्र अवतार दिवस की बहुत बहुत बधाई हो। मालिक खुशियों से नवाजे। और अलग अलग स्टेट का आपने प्रोग्राम भी देखा, अलग अलग खुशियों की एक लहर देखी। ये है हमारा कल्चर, ये है हमारी सभ्यता जो उमंग भर देती है, तरंग भर देती है और गिरे हुए को पतंग कर देती है। सो गजब, और इस गजब पे और चार चांद लगाने साईं मस्ताना जी महाराज ने अवतार धारण किया। बलूचिस्तान गांव कोटड़ा तहसील गंधे, पिता पिल्ला मल जी और माता तुलसा बाई जी के यहाँ पधार कर दाता रहबर ने खुशियों का वो आलम जो आज आप देख रहे हैं, ये उन्हीं की देन है, उन्हीं का रहमो करम है। खुशी ढूंढने संसार का हर इंसान दुनिया में घूमता है। आपने देखा होगा बहुत सारे लोग ट्रैवल करते हैं, विदेशों में जाते हैं, हिल स्टेशनों पे जाते हैं, कुछ तो वैसे ही घूमने चले जाते हैं, पर ज़्यादातर कलह कलेश से सताए हुए, टेंशन के मारे हुए सोचते हैं शायद चेंज कर लेने से कुछ चेंज होगा। चेंज तब होगा जब दिमाग में सुख शांति होगी। चेंज तब आएगा जब पीस ऑफ माइंड होगा, जब आत्मबल होगा, क्योंकि आत्मबल के बिना कहीं घूमते फिरो शांति नहीं मिलती। और आत्मबल को पाने का साईं दाता रहबर शाह मस्तान शाह सतनाम जी दाता रहबर ने बड़ा आसान तरीका बताया। घर परिवार में रह के, अपने धर्म में रहते हुए, धर्म को मानते हुए, बस मालिक के वो नाम, वो गुरुमंत्र, वो कलमा, मेथड ऑफ मेडिटेशन का अभ्यास करो, यकीनन कहीं जाने की जरूरत नहीं, आत्मिक शांति आपको अपने अंदर से मिल जाएगी।
बड़ा पैसा लगाते हैं लोग आत्मिक शांति को पाने के लिए, बड़ी तरह का खाना खाते हैं, बड़ी दवाइयां लेते हैं। क्या दवाइयों से आत्मिक शांति आती है? जी नहीं। हमने ऐसी कोई दवाई नहीं देखी। अगर कोई सुन रहा है या यहाँ बैठे बच्चे हमारे सेवादार, किसी दुकान पे कोई ऐसी आपको दवाई मिलती हो जिससे आत्मिक शांति आ जाए, हमारे नॉलेज में कभी नहीं आई। और बच्चे भी कह रहे हैं कि हाँ, हमारे नॉलेज में भी नहीं आई कि किसी मेडिकल स्टोर पे या कोई डॉक्टर पर्ची पे लिख के दे दे कि ये दवा ले लो और आत्मिक शांति आ जाएगी। ऐसा संभव ही नहीं है, क्योंकि आत्मिक शांति गई कहीं नहीं है, वो तो आत्मा के साथ जुड़ी है और आत्मा आपके अंदर रहती है। तो आत्मिक शांति को हासिल करने के लिए, आत्मबल को बढ़ाने के लिए जो टॉनिक है वो परमात्मा है। आत्मा और परमात्मा। परमात्मा का कोई नाम लेता है, उसकी भक्ति इबादत करता है तो आत्मा में शक्ति आती है। आत्मा में शक्ति आती है तो आपके गम, दुख, दर्द, चिंता, टेंशन, परेशानियां दूर हो जाती हैं। और जैसे ही ये दूर हो जाती हैं, दबी हुई आत्मिक शांति फिर से आपके ऊपर छा जाती है और सारा जहान आपको बाहर की तरह लगने लग जाता है। किसी का सर दर्द हो, कोई बेचैन हो, चिंताग्रस्त हो, कितने भी नाच नाचा नाच रहा हो कोई, कितने भी अच्छे संगीत गा रहा हो कोई, उसे यूं लगता है जैसे पतझड़ आ गई। और शरीर तंदुरुस्त हो, आत्मिक शांति हो, तो उजाड़ों में भी लगता है बहारें आ गई। तो ये आत्मिक शांति आत्मबल से आती है और आत्मबल ओम हरि अल्लाह वाहिगुरु गॉड खुदा रब के नाम से आता है। और हैरानीजनक बात यह है कि इस नाम को लेने के लिए कोई पैसा नहीं लगाना पड़ता। इस नाम को हमारे हिंदू धर्म में गुरु मंत्रा, सिख धर्म में नाम शब्द, इस्लाम धर्म में कलमा और इंग्लिश फकीर ईसाई धर्म का कह लीजिए मेथड ऑफ मेडिटेशन। इनका मतलब क्या है? गुरु मंत्रा, गु का मतलब अंधकार, रू का मतलब प्रकाश, दोनों को जोड़ दें तो बनता है जो अज्ञानता रूपी अंधकार में ज्ञान का दीपक जला दे वो सच्चा गुरु होता है। मंत्रा, शब्द, युक्ति, मेथड, तरीका। तो गुरु मंत्र का मतलब या गुरु मंत्रा का मतलब गुरु का मंत्र नहीं कि भगवान के वो शब्द जो गुरु ने खुद करके देखे हों, वो अपने शिष्यों को बताए, वो समाज को बताए और ये कहे कि भाई हम भी इंसान हैं, आप सब लोग भी इंसान हैं। अगर भगवान के वो शब्द, परमात्मा के वो शब्द हमें आत्मिक शांति के साथ साथ मालिक के दर्श दीदार, उसके रहमो करम, कृपा दृष्टि से माला माल कर सकते हैं, तो वो शब्द आपके ऊपर असर क्यों नहीं करेंगे? हम भी इंसान हैं, आप भी इंसान हैं। फर्क इतना है, हम उसका अभ्यास दिन रात अब चेतन मन से चौबीस घंटे करते रहते हैं और आपने उसका अभ्यास करना है। तो आप अगर करोगे तभी वो प्राप्ति होगी, तभी वो आत्मिक शांति आएगी। ऐसे ही नाम शब्द, नाम शब्द का मतलब नाम परमात्मा दा जेड़ा अंदर चल रहे शब्द नाल जोड़ देवे, जिन्हों अनहद बाणी किया गया है, धुर की बाणी कहा गया है, बांगे इलाही, कलमा पाक, the God's voice and light कहा गया है। तो वो शब्द, वो नाम जे असी पुकारिए, आम तौर ते बंदियां दा नाम हुंदा है, उसनूं बुलाओ तो खड़ा हो जांदा है जिसदा नाम है। बंदा बंदा कहने नाल कोई बोलदा नहीं। उसी तरह उस एक ओंकार ओम अल्लाह ताला, the supreme power of God, supreme power God, तो वो जो परमात्मा है उसका नाम है। जब उसका जाप करते हैं तो उसकी अदृश्य तरंगें हमारी तरफ चली आती हैं। आप इबादत में बैठो, भक्ति में बैठो, जैसे ही उस ओम की भक्ति में बैठते हो तो ऐसी अदृश्य तरंगें आपके दिलो दिमाग से टकराती हैं जो आपको चिंता मुक्त कर देती हैं और बेगमपुर की रानी बना देती हैं। यहाँ कोई गम नहीं, वो आत्मा, वो रूह उस परम पिता परमात्मा की रानी बन जाती है जिसको हमेशा ही खुशी अनुभव होती है। कैसी भी स्थिति क्यों ना आ जाए, कैसा भी वक्त क्यों ना आ जाए, जिसके ऊपर परमपिता परमात्मा की वो अदृश्य किरणें चलती हैं, उसे रत्ती भर भी फर्क ना पड़ता था, ना पड़ता है, ना कभी पड़ेगा। वो मस्त रहता है अपने राम, अपने ओम हरि अल्लाह वाहिगुरु की याद में। तो ऐसा आप लोग भी बन सकते हैं।
आप अपने गम, चिंता, परेशानियों को दूर कर सकते हैं। कैसा भी नशा आप लेते हैं, जैसे ही ये गुरु मंत्र, नाम शब्द, कलमा, मेथड ऑफ मेडिटेशन से आप जुड़ते हैं, जुड़ते ही चाहे बैठे बैठे आधा घंटा सुमरण कर लो, अपने आप नशे छूटते चले जाएंगे, अपने आप परेशानियां खत्म होती जाएंगी, अपने आप चिंता मुक्त हो जाओगे, अपने आप आत्मबल अंदर जाग जाएगा, जिसके द्वारा आप दुनिया के हर अच्छे क्षेत्र में तरक्की हासिल करेंगे, दुनिया के हर अच्छे क्षेत्र में आगे बढ़ते जाएंगे। चाहता क्या है आदमी आज का? सक्सेस। सक्सेस रेट हाई होनी चाहिए, हौसले बुलंद होने चाहिए। या हमने नब्बे साल के जवान भी देखे हैं और चालीस साल के बूढ़े भी देखे हैं। फर्क इतना है, आत्मबल बुलंद है तो उम्र कोई मायने नहीं रखती, और आत्मबल गिर गया तो चालीस साल में लकड़ी हाथ में आ जाती है। आत्मबल आप चाहते हैं ना चिर यौवन रहें, सदा तंदुरुस्त रहें, शरीर पे असर ही ना आने पाए, तो उसका एकमात्र उपाय है जो अपनाना होगा, और वो है गुरु मंत्र, परमात्मा का नाम जपना। जपना ही पड़ेगा, और कोई शॉर्टकट नहीं है। ऐसा कैप्सूल नहीं है जिसमें एलोपैथी जैसे उनका निचोड़ निकाल के उसमें डाल देती होती तो मिट्टी है गोलियां, ज्यादातर मिट्टी, पर थोड़ा सा उसमें वो चीज होती है, अर्क कह लो देसी भाषा में, तो उसी से थोड़ी सी गोली काफी बड़ा असर कर जाती है। तो उसी प्रकार अगर आप सोचते हैं कि क्या ऐसी कोई गोली है जिसमें अर्क हो, तो वो है गुरु मंत्र। बड़े बड़े महापुरुषों के पाक पवित्र ग्रंथों में बहुत दर्ज है सच्चाई, बड़ी शिक्षा है, बड़े रास्ता दिखाने के तरीके हैं, और उन सब तरीकों का निचोड़ है नाम शब्द गुरु मंत्र, मेथड ऑफ मेडिटेशन। आप करके तो देखो, अरे दो तीन शब्द होते हैं, दोहरा के तो देखो, पर आप अगर उनको भी दोहराना नहीं चाहते तो फिर कैसे पॉसिबल है कि आपके अंदर आत्मिक शांति आएगी? आप बैठे बैठे खो जाते हैं, आप बैठे बैठे किसी के हो जाते हैं। कहने का मतलब आप खो गए अपने बिजनेस व्यापार में, काम वासना में, क्रोध लोभ मोह अहंकार में। आप हो गए किसी के हो गए, मन और माया के गुलाम हो गए। इस गुलामी की जंजीरों को तोड़ने वाला अगर कोई है तो वो है ओम हरि अल्लाह वाहिगुरु का नाम। और वो हमें बताया बड़ा ही आसान तरीका शाह मस्तान शाह सतनाम दाता रहबर ने।
इससे आसान क्या होगा? जीभा से, ख्यालों से मालिक का नाम जपो, परम पिता परमात्मा का नाम जपो, और साथ में कर्म धंधा, कर्म योगी ज्ञान योगी, किरत कमाई करो, वाहिगुरु का नाम जपो, हक हलाल की रोजी रोटी खाओ और अल्लाह की इबादत करो, हार्ड वर्क करो, गॉड्स प्रेयर करो। तो सारे धर्म वही चीज को कहते हैं, भाषा अलग अलग है। तो आप चलते बैठ के लेट के काम धंधा करते हुए मालिक का नाम जपेंगे तो मालिक की खुशियां हासिल आपको जरूर होंगी। कई बार बच्चों को होता है, वो परीक्षा देने जाते हैं, टेंशन उनकी सबसे बड़ी यही होती है, पेपरों में क्या आएगा और मुझे कितना आएगा और मैं क्या लिख पाऊंगा और कहीं छूट ना जाए, कहीं मेरे को प्रश्न ना आया तो क्या होगा। ऊपर से कई माँ बाप ऐसे होते हैं जो प्रेशराइज करके रखते हैं, इतने नंबर ना लाया तो ये हो जाएगा, इतना ना किया तो ये कर देंगे, इतना ना हुआ तो वो करेंगे। तो ये सारा ही गलत है। वो एक हंसने वाली बात सुनाया करते हैं कि किसी का नाम कुछ भी ले लीजिए, अब हमारे पूरा ध्यान में नहीं, रमेश मान लीजिए कि रमेश था, उसका बेटा नहीं पढ़ता था, हंसने की बात थी, बच्चे सुनाया करते थे। तो वो उसने इतना प्रेशराइज किया, बड़ा कुछ बोला, कहता अगर इस बार तू फेल हो गया ना तो मुझे बाप मत कहना। वो बेटा सुनता रहा चुपचाप, रिजल्ट आया वो फेल हो गया। आया कहता रमेश मैं फेल हो गया, क्योंकि बाप नहीं कहना था। तो इतना प्रेशराइज मत किया करो किसी को भी, अपनी औलाद को, अपने बच्चों को, कि बेचारा वो ये सोचने लग जाए कि सुसाइड ज़्यादा अच्छा है माँ बाप का फेस करने से। ये बिल्कुल गलत है। माँ और बाप को अपने बच्चों के साथ एज ए फ्रेंड भी ट्रीट करना चाहिए और डर भी रखना चाहिए। कुछ समय ऐसा तो जरूर होना चाहिए जिसमें आप अपने बच्चे के साथ खुल के बात कर सकें। फ्रेंड टॉक कह लो, या यूं सोच लो कि ये एक दोस्त की तरह, सहेली की तरह माँ बोले अपनी बेटी को, बाप बोले बेटे को या बेटी को कि बेटा आपा एक मित्र की तरह बात करेंगे, ताकि वो अपने दिल की जो चीज़ें हैं वो आपसे शेयर करके, मैं पढ़ाई से डरती हूँ या मैं पढ़ाई से डरता हूँ, ये सब्जेक्ट मुझे नहीं है। जब आप एक खूंखार बाप या खूंखार माँ बन के खड़ी हो जाती हैं तो बेचारों के वैसे टांगे कांपने लगती हैं, नकल मारने लगते हैं, चीटिंग करने लगते हैं। उनको होता है इनको खुश करना है। वैसे हमें लगता नहीं ध्यान करने की जरूरत, हर बंदे को पता होता है वो किस दुकान का दुकानदार है, कि उसके दुकान में यानी शरीर में कौन से ऐब हैं, कौन से गुनाह हैं, कौन से पाप हैं, कौन से बुरे कर्म करता है वो, कौन सी नेगेटिविटी है उसके अंदर, हर किसी को मालूम होता है, छोटे बच्चे को छोड़ दे तो।
तो क्यों आप बहानेबाजी करते हो, क्यों नहीं सच्चे दिल से उसे त्यागते? तो कम से कम साईं जी के जितने भी बच्चे करोड़ों में पहुंच चुके हैं उनसे हम जरूर गुजारिश करेंगे कि जरूर सोचना आपके अंदर क्या है, और बाद में हमें बस उस शास्त्र नाम शाह मस्ताना दाता को, रहबर को रूबरू समझते हुए आप अपने अंदर ही अंदर नारा लगा लेना कि मैं आज से ये बुराई का त्याग करूंगा, पर ये मानना कि मेरा साक्षी, मेरा गवाह, मेरा सतगुरु है। अदरवाइज आपका मन झांसा दे देगा, तूने कौन सा बोल के बताया, तेरा कौन सा किसी को पता चला है। वो खसम डाडा है, हर किसी की जानता है, हर किसी को पहचानता है, पर उसको पर्दा मंजूर होता है राम जी को। तो इसलिए आपको पता है कि मेरे में ये कमी है, तो बेपरवाह साईं जी के पाक पवित्र इस जन्म दिन से आज जन्म माह में आ गए हैं आपा। तो बात एक ही है, खुशियों का भंडारा चल रहा है, तो आप ये जरूर आज यहाँ सोच के जाना, जितने भी लाइव पे बैठे हैं, जितने भी यहाँ सेवादार हैं। तो प्यारी साध संगत जियो, अब कुछ एक नए कार्य जो है वो शुरू करने जा रहे हैं और हमें लगता है तैयारी में होंगे सेवादार। सबसे पहले ध्यान से सुन लेना बेटा, पुरातन समय में हवन सामग्री या घी द्वारा वातावरण शुद्ध किया जाता था। हमारी उस महान संस्कृति को अपनाते हुए अपने घरों में कम से कम एक या एक साथ सत्रह तेल के या घी के आप दिए जलाएं, सुबह सुबह, शाम को, जितना देर जला सके, ताकि पूरा वातावरण शुद्ध हो सके। तो ये इसकी शुरुआत हम यहाँ से करेंगे। तो एक दिए से लेके सत्रह दिए, जो आपको ठीक लगे उतने आप कर सकते हैं। तो क्या आप ये मंजूर करेंगे? हम तो अभी शुरुआत ही कर रहे हैं जी। तो मालिक जैसे वो अखंड दिया जलता रहे, आपके घरों में वो दिए जलें, आपके घरों में खुशियां आ जाएं और उन दियों की खुशबू से आपकी बुराइयां भाग जाएं, बैक्टीरिया वायरस भाग जाएं। सो हाथ खड़ा करके नारा लगाएं और हाथ नीचे कर लें। तो आशीर्वाद, इसका नाम वैसे किसी ने अभी दिया नहीं और हमने नहीं दिया, तो इसलिए शायद इसका नाम कल को आपको बताएंगे। तो शुरू करते हैं। वो पहले अगर वो लाएं भाई, दिए हम जलाते हैं आज, उसकी शुरुआत करते हैं और ये दिए जलते रहेंगे। यहाँ संभव ये बच्चे यही चाह रहे थे कि ऐसा हो, तो ये शुरुआत कर रहे हैं।
रख दीजिए इसको, उठा लो, बस बस छोड़ दो। तो हम यहाँ से नौ दिए आज जला के शुरुआत करते हैं और परमपिता परमात्मा से मांगते हैं कि वो सबको खुशियां दें। हाँ लिया भाई, तीन और रह गए हैं। खुशियां दें, दया में रहमत से नवाजें और हमारे प्यारे बच्चों को, सारे के सारों को तंदुरुस्ती बख्शें, नौ पर नौ रखें। ये मालिक से दुआ करते हुए आज नौ दिए यहाँ से प्रज्वलित करेंगे, जगाएंगे, शुरुआत करेंगे जी। ठीक है।
हमारी पुरातन संस्कृति और पुरातन उस त्योहारों की ये बानगी को पूज्य पिताजी आगे बढ़ाते हुए और नौ दीपक जलाकर जो हमेशा जलते रहेंगे, हमेशा प्रज्वलित रहेंगे।
और ये संस्कृति हमारी बहुत पुरातन है। इसमें आ, कुछ आहुति वगैरह डाला करते थे, पर घी भी अगर या तेल सरसों का है, जो भी आपको ठीक लगे, एक दिया भी आप जला सकते हैं, कोई ज़रूरी नहीं। तो ज़रूर जलाया करें सुबह और शाम को, छः घंटा, आधा घंटा, पंद्रह मिनट, दो घंटे, आपकी इच्छा है। तो यकीन मानो दिन की शुरुआत में तो ज़रूरी है, बड़ी अच्छी लगेगी, और रात को भी ज़रूरी है कि नींद भी अच्छी आए, मालिक खुशी दे, बॉडी रिपेयर होती है उस समय। तो ये एक पुरातन जो चीज़ है उसी से दिए जलाएंगे। आपने देखा होगा पुराने समय में एक मशाल हुआ करती थी, लोहड़ी मांगते थे या होली, हमें ध्यान में नहीं आ रहा, तो उस समय इसमें बिनोले डाल के तो घर में ले जाया करते थे। तो ऐसा ही कुछ आज पुरातन संस्कृति जो हमारी है उसके अकॉर्डिंग ही आज दिए जलाएंगे इसी से। हाँ, वो वाला थोड़ा उधर हो गया आपका।
एक सौ पैंतालीसवां ये कार्य आज शुरू हो गया है। आप हाथ उठाकर तालियां बजा सकते हो। हमारी संस्कृति की पहचान पूज्य पिताजी बनते हुए और उस संस्कृति को दोबारा पुनर्जीवित करते हुए एक सौ पैंतालीसवां मानसा बधाई का जो कार्य आज शुरू हो रहा है, इसमें नौ दीपक प्रज्वलित करते हुए पूज्य पिताजी, और ये अखंड ही जलते रहेंगे।
बताया गया कि तीन दीपक यहाँ यूपी आश्रम में लगातार जलेंगे और तीन दीपक शाह सतना शाह सतनाम जी धाम में लगातार जलेंगे और तीन दीपक शाह मस्ताना जी धाम में लगातार जलते रहेंगे। यहाँ से इन दियों को जलाकर वहां पर भेजा जाएगा, जो पूज्य पिताजी शुरुआत कर रहे हैं। और यह अखंड ज्योत जो है वो यूपी के बरनावा आश्रम में जो जल रही है, इसको शाह मस्ताना जी धाम में भी स्थापित किया जाएगा। तीन दिए यहाँ से जाएंगे और तीन दिए सिरसा के शाह सतनाम जी धाम में भी यहाँ पूज्य पिताजी द्वारा भेजे जाएंगे, जो हमेशा ही जलते रहेंगे। और ये जलते हुए दिए न जाने कितनों की जिंदगी से अंधेरा मिटाएंगे, न जाने कितनी दिलों में रोशनी जगाएंगे, न जाने कितने घरों को खुशनुमा बनाएंगे। पुरानी संस्कृति, पावन पाक पवित्र संस्कृति को एक बार फिर पुनर्जीवित करते हुए पूज्य पिताजी एक सौ पैंतालीसवां कार्य शुरू हो गया है। नए वेलफेयर वर्क M S G के शेप में ये दिए यूं ही बरकरार रहेंगे, यूं ही अखंड जलते रहेंगे। ये आहुति है हमारी संस्कृति की, ये आहुति है हमारे पुरातन समाज की। एक सौ पैंतालीसवां मानता बराई के ये कार्य दीप प्रज्वलित होते हुए और जो दिए पूज्य पिताजी ने आज यहाँ पर इनकी शुरुआत की है, प्रज्वलित किए हैं, उनमें तीन दिए यहाँ यूपी आश्रम में रहेंगे और तीन दिए यहीं से पूज्य पिताजी शाह मस्ताना जी धाम, जिसे पुराना डेरा बोलते हैं, वहां पर स्थापित होंगे और तीन दिए शाह मस्तान जी शाह सतनाम जी धाम नए डेरे स्थापित होंगे। और ये भी एक संस्कृति का हिस्सा कि एक दिए की बात से दूसरे की दिए की बात जला सकते हैं। गांव में अक्सर ऐसा ही होता है कि एक दिए से दूसरा दिया जलाया जा सकता है। पूज्य पिताजी उसको भी याद कराते हुए ये एक आज सुबह ही मैंने अपने गांव में अपने घर में देखा, एक दिए से दूसरा दिया जला रहे थे। आज पूज्य पिताजी ने वो भी याद कराया कि एक दिए की बाती से दूसरी बाती को आप जला सकते हो।
बदलते आ, सामाजिक परिवेश में, मॉडर्न होती हुई संस्कृति में अपने मूल्यों को भूलते हुए हम और उस बदलते हुए परिवेश में हमें मूल्य सिखाते और दिखाते हुए पूज्य पिताजी। एक सौ पैंतालीस बाबा ये कार्य कि दीपक यहाँ जलाए हैं और ये अखंड ज्योत जो है ये यूं ही बरकरार जगती रहेगी। तीन दियों की स्थापना इसी आश्रम में जहाँ पर आप बैठे हैं यहाँ पर की जाएगी और तीन दिए शाह मस्ताना जी धाम जो कि पुराना डेरा कहा जाता है वहां पर होंगी, छोटा डेरा, और तीन दिए शाह मस्तान जी और शाह सतनाम जी धाम नया डेरा वहां पर यहाँ से भेजे जा रहे हैं। M S G की शेप, M S G का नाम, पूरी मानवता को समर्पित ये नाम, पूरी मानवता को रास्ता दिखलाता हुआ ये नाम, नए नए नित्य मुकाम बनाता हुआ ये नाम आज खुशियों की इस शाम में एक नया प्रण यहाँ पर लिया गया है कि हम दिए जलाएंगे और वहां दिए जलने शुरू भी हो गए हैं। लोगों ने इतना जल्दी फॉलो किया कि अब स्क्रीन पे दिए जलाने भी शुरू कर दिए हैं। इतनी प्रॉम्प्टनेस तो कहीं पर भी नहीं होती, इतनी क्विकनेस, प्रॉम्प्टनेस, इंस्टेंट दिए जलने शुरू हो गए हैं जगमगाते हुए। और ये तो वही हो गया साडी नित ही दिवाली। दिवाली पे दिए जलाते हैं तो हम तो हम हर रोज दिए जलाएंगे तो हमारे तो रोज ही दिवाली है, रोज ही हम।
बिल्कुल बिल्कुल सही कह रहा है ये बच्चा, क्योंकि आप पूरा, हाँ बच्चों बहुत अच्छा लग रहा है बेटा, देश विदेश में दिए जला ही दिए हैं आपने। हमारे जलाते जलाते, क्योंकि हमारा काम थोड़ा सा बड़ा था, <laughs> बत्तियां बहुत मोटी मोटी थी, जल्दी से आग नहीं पकड़ी, तो बच्चों ने इतनी देर में काम कर दिया, तो बहुत अच्छा लग रहा है बच्चों, शाबाश, बहुत अच्छा लग रहा है, आशीर्वाद।
तो पुरातन समय में गुरुकुल की हमने आपको बात सुनाई थी, तो यही होता था, दिन की शुरुआत घी के दिए जला के उसमें खुशबू या फिर यज्ञ की आहुति दे के उसमें से शुरुआत होती थी। ये यज्ञ की आहुति ही है। आप उस दिया जला के राम का नाम जपे तो और ज़्यादा अच्छा फील होगा और जल्दी मालिक की खुशियाँ और आपकी जायज़ मांग भी मालिक जल्दी से जल्दी सुने। यही मालिक से रहमो करम मांगते हैं आप सबके लिए। तो ये था एक सौ पैंतालीसवां काम और इसका नाम भी जरूर आपको एक दो दिन में बता देंगे और वो डाल देंगे हम या तो इंस्टाग्राम पे या यूट्यूब पे आप लोगों के लिए। एक मुहिम और है बच्चों जो आज आप शुरू करने जा रहे हैं, बस दो तीन मुहिम लगातार उसको फॉलो करना है। पीछे डेप्थ आपने सुनी ली है, दिए वाली दूसरी हो गई और तीसरी ये है, इसका नाम है seed, S double E D, seed campaign. और इसका मतलब है social social and spiritual self life enrichment and enhancement with digital fasting. कहने का मतलब प्रतिदिन दो घंटे शाम सात से नौ बजे मोबाइल फोन से दूर रहकर इस दौरान घर परिवार को समय देंगे, रिश्तों की संभाल करेंगे, घरों में खुशियां भगवान जी माला माल करेंगे। तो आप ये जरूर, सारे बच्चे हमारे वायदा कर रहे हैं, हाँ साथ संगत वायदा करे, यूट्यूब पे भी सुन रहे हैं, उनसे भी हाथ जोड़ के विनती, ये डिजिटल फास्टिंग है, यानी आप एक तरह का व्रत रख रहे हैं कि दो घंटे सात से नौ शाम को अकेला फोन नहीं, टीवी पे भी कंट्रोल करना। हाँ, फोन छोड़ के टीवी पे लटक जाओ, टीवी छोड़ के गेम में लटक जाओ, डिजिटल फास्टिंग आप समझ गए होंगे। फ्रिज को ना बंद करना अगर नहीं जरूरत तो आपकी, ठीक है। बाकी वो कोई इलेक्ट्रिक मशीन से खाना खुना बनाता वो भी चला सकते हो। कहने का मतलब ये जो फोन है या टेलीविज़न है या गेम आप जो खेलते हैं, ये इससे आपने दो घंटे व्रत रखना है। ये एक डिजिटल व्रत है जिसका नाम हमने दिया है सीड। तो ये भी आपको यूट्यूब पे अभी बच्चे बना देंगे, तो हम अभी कर देते हैं इसका, तो दूसरे का कल। तो क्या आप सहमत है ना सारे देश विदेश के लोग भी सारे? तो जोर से नारा लगा के हाथ नीचे कर लो बेटा।
धन धन सतगुरु तेरा ही आसरा।
सो ये एक और नया आ, काम है। डेप्थ हो गया, एक सीड हो गया, अब इसका नाम भी दिए वाले का नाम जल्द से जल्द आ, इस पर डाल देंगे, आज शाम को आ, कोशिश करेंगे। तो ये वाला तो हम अभी डाल देते हैं, अगर आप लिख के उसमें आ, कर दो तो आसान हो जाएगा। तो प्यारी साध संगत जियो, जितने भी भाई बहनें सुन रहे हैं, जुड़े हुए हैं, सिर्फ दो घंटे से कोई आफत नहीं आने वाली, लेकिन यकीन मानो ये दो घंटे आप अपने परिवार को देंगे तो आपके परिवार में बहार जरूर आने वाली है, ये हमारी गारंटी है। क्योंकि कल्चर तो हमारा खत्म ही हो गया। बेटा उधर फोन लिए बैठा है, बेटी उधर बैठी है, बेटी की माँ कहीं और बैठी है, बाप बेचारा अकेला डर डर करता घूम रहा है, किससे बोलूं, या बाप लगा हो तो माँ घूम रही है, मैं किससे बोलूं, वो चल मम्मी चल उधर वाला कहता चल तू उधर चल। क्यों फोन में अटके हुए हैं, गेम में पूरी तरह से फटके हुए हैं। तो कहने का मतलब ये दो घंटे आप करके देखना, और हमें लगता है हमारे बच्चों के लिए कोई बड़ी चीज़ नहीं है, उन्होंने हाँ हाँ भरी है सबने ये दृढ़ यकीन के साथ, हाँ बेटा आशीर्वाद। तो आप सबने जरूर इसको अमल करना। तो आज साईं जी के इस अवतार महीने में अवतार दिन का जो भंडारा चला, ये प्रण किया है आप लोगों ने, तो ये याद रखना, ये समुंदर जो आ रहे हैं उनको और आपके ऊपर छाने का मौका देगा। ये दोनों चीजें, वो समुंदर और आपके भीतर तक जाएंगे, आपकी गंदी आदतों को छुड़वाएंगे, ताकि आप एक ऐसे भक्त बन जाओ जिन्हें भक्त योद्धा कहा जाए, जिन्हें भक्त बहादुर कहा जाए। तो बहुत आशीर्वाद। तो ये दो काम थे। तो एक भजन है वो हम सोचते हैं बाद में सुना देते हैं, क्योंकि आप भंडारे का भजन सुनते हो। और प्यारी साध संगत जी, जितने लाइव आप जुड़े हुए हैं, एक भजन आज रिलीज भी हो रहा है। आपसे वायदा किया था कुछ दिन पहले, एक टीजर भी डाला था, सुना ना आप लोगों ने वो टीजर जो आया था? जी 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 जी। तो अब उसका पूरा सामान आ रहा है, आज वो बिल्कुल रेडी है, तो उसको बाद में, अभी तो कुछ और भी काम पड़े हैं। अब कुल का क्राउन की शादी, जानते हैं आप कुल का क्राउन कि बेटी शादी करवा के उस बेटे को लेके जाएगी, जिनके दो बेटे होते हैं कम से कम तो एक बेटा उस परिवार में जाएगा, यहाँ एक ही बेटी है।
या दो ही बेटियां ही बेटियां, एक की शादी हो चुकी है और एक रह रही है। तो ये हमने चलाया था कि बेटी से कुल का नाम रोशन होगा, यानी आगे जो बच्चा आएगा वो बेटी के गोत्र से जाना जाएगा, ना कि बाप के गोत्र से। तो इस तरह से उनके कुल का क्राउन होगी बेटी, तो उसका नाम अभी हम आएंगे वो लोग। तो ये तिहत्तरवां वेलफेयर वर्क है। कुल के क्राउन का नाम है मंजू इंसा, एक स्टूडेंट, माता का नाम अंग्रेजो देवी, पिता का नाम चंद्रभान इंसा, निवासी सिंगोवाल, जिला जींद, हरियाणा। भक्त मर्द गाजी का नाम, ये भी कोई कम नहीं होते जो घर परिवार छोड़ के जाना, विनोद इंसा, पिता का नाम जोगी राम, निवासी जींद, हरियाणा। परिवार के सताईस मेंबर मरणोपरांत आंखें दान व शरीर दान का प्रण कर रहे हैं, बहुत बड़ी बात। दीन दुखी मदद के लिए बैंक में ये लोग सत्तर सौ सत्तर रुपये जमा करवा चुके हैं। तो आ जाएं वो परिवार। और एक और भी हाँ, परिवार है उसी तरह का, ये है जी, हाँ इकट्ठे शादियाँ, हाँ जी पहले ये वाली शादी, ठीक है आओ बेटा, आप बजा दो भाई, हाँ आओ बेटा आओ आओ, हाँ चलो बेटा जल्दी आओ, बारात धीरे कैसे हुई। तो ये बेटी ही बारात लेके आती है। किसी बच्चे ने कहा कि पिताजी अब ये कहें बाबुल की दुआएं लेता जा, तो हमने कहा कहने में क्या हर्ज है, क्योंकि लड़का विदा होता है ना। हाँ सज्जन जी दिखा दिया करो, हैं आपका ख्याल होता है जी, वेरी गुड, बहुत अच्छा, सोया ना करो, इतनी बड़ी चीज हो रही है और आप वहीं घुसे बैठे हो। आओ बेटा आओ। तो ये है कुल का क्राउन, इसकी पगड़ी भी देखिए, हमने कभी डिजाइन की थी इसको, तो ये बेटी के सिर पे पगड़ी है और वो बेटा भी बहुत बड़ी बात है जी। हाँ जी हाथ डालो बेटा जी, बहुत आशीर्वाद बेटा जी, बहुत आशीर्वाद। और जी।
और ये बच्चों के लिए चेक भी रखा होता है कि इतनी बड़ी बात करते हैं तो आश्रम की तरफ से ये दिया जाता है हमेशा। आ जाएं बच्चों, दोनों लड़का लड़की। अरे भाई यहीं से उतार दिया करो ना, यहीं से भी सीढ़ी दो, जगह दो, और टाइम थोड़ा सा ध्यान रखा करो भाई सेवादार,
पूज्य पिताजी इस नव विवाहित जोड़े को Shah Satnam ji Greenest Welfare Force Wing की तरफ से पच्चीस हजार रुपए का चेक दे रहे हैं। एक परंपरा जो आ, हमारे समाज में नहीं चली। पूज्य पिताजी इस नव विवाहित जोड़े को पच्चीस हजार रुपए का cheque Shah Satnam ji Greenest Welfare Force Wing की तरफ से दे रहे हैं। कुल का क्राउन, बेटी के नाम से वंश चलेगा।
आराम से। और एक और शादी है, मीत मां जने तो जने भक्त परमार्थी योद्धा, नहीं तो ना जने जश नूर खत्म ही होगा। भक्त योद्धा की आर्थिक तौर पर कमजोर लड़की के साथ शादी। भक्त योद्धा का नाम जो आपको पहले बताया था, जो शुभ देवी नाम दिया गया, उनके साथ भी शादी कराने को तैयार, लेकिन वो बच्चियां नहीं आ पा रही। तो फिर भक्त योद्धा का नाम मनदीप कंबोज, एक स्टूडेंट है, लड़का बलाका पंद्रह मेंबर भी है। वाह जी। पिता का नाम रामचंद, निवासी जलालाबाद फाजिलका पंजाब। लड़की का नाम रेणुवाला, पिता का नाम बलराज, निवासी बेंगावाली, जिला फाजिलका पंजाब। परिवार के इक्कीस मेंबर मरणोपरांत आंखें दान व शरीर दान का प्रण कर रहे हैं और दीन दुखियों मध्य में बैंक में ये लोग ग्यारह हजार सात सौ सत्तर रुपये जमा करवा चुके हैं। सो हाँ जी, आशीर्वाद बेटा जी, बहुत आशीर्वाद बेटा, बहुत आशीर्वाद। आ जाएं बेटा जी, दोनों बच्चे। ये सीढ़ियां हैं, आराम से उतर के
और पूज्य
आराम से
पूज्य पिताजी इस नवविवाहित जोड़े को भी Shah Satnam ji Greenest Welfare Force Wing की तरफ से पच्चीस हजार रुपए का चेक दे रहे हैं। Shah Satnam ji Greenest Welfare Force Wing की तरफ से।
जी। आशीर्वाद बेटा, आशीर्वाद, आशीर्वाद, हाँ जी, आशीर्वाद, आशीर्वाद बेटा।
बाकी जो रोज आशीर्वाद देते हैं वो आशीर्वाद हैं जी सबको। नए सेवादार अगर शास्त्र में गिनने से वेलफेयर फोर्स विंग, पक्की समिति, M S G, I T wing, youth का नया प्रसाद लेना चाहते हैं तो खड़े होकर नारा लगा के बैठ जाना बेटा, प्रसाद अलग से ले लेना, तो मालिक उनको खुशियां दे। आशीर्वाद बेटा जी, आशीर्वाद। नरेंद्र कुमार इंसा जी हरियाणा से, ये पुलिस विभाग में हैं। नायक गुरछविंदर सिंह जी ये लेह से आए हैं परिवार समेत। रीना देवी ये मध्य प्रदेश से आए हैं। तो आप सबको बहुत बहुत सैल्यूट बेटा, मालिक खुशियां दे और प्रसाद ले लेना। आप लोग जागते हो तभी समाज चैन की नींद सोता है। सो बहुत बहादुर योद्धा हैं आप, मालिक खुशी दे, बहुत आशीर्वाद। तो ये हमारे वो बच्चे हैं, यहाँ पे हम साल डेढ़ साल लगा के आए थे। आदिवासी एरिया कोटड़ा झाडोल, कोटड़ा से झाडोल दोनों से मिक्स हैं। हाँ जी, आशीर्वाद बेटा, आशीर्वाद। तो आदिवासी परिवारों में से बच्चे आज देख सकते हैं आप, बिल्कुल मुख्य धारा में वापस आ चुके हैं। बहुत बच्चे वहाँ पढ़ते भी हैं, पढ़ रहे हैं। तो आज उनकी शादियाँ होने जा रही हैं। जैसे आपको पता है हमेशा भंडारों पे उनकी शादियाँ उधर एकदम से कितनी शादियाँ, आज कुछ हमारे पास आंकड़ा, आज इक्कीस शादियां हैं, इक्कीस शादियां हो रही हैं। तो हार जब पकड़ा दो बताना भाई। और बच्चों ठीक ठाक हो? हाँ ठीक हो सगला, आशीर्वाद जी बेटा, जी बेटा आशीर्वाद। तो ये हमारे बच्चे आज मुख्य धारा में आ चुके हैं, शादियां इनकी होने जा रही हैं। हाँ भाई ध्यान से, नंबर लगे होते हैं, ध्यान देना, एक बार चेक कर लो सारे। हाँ ये जरूरी है। और जनवरी में तो कई बार डेढ़ डेढ़ दो दो सौ शादियां भी हुई हैं, और आज इक्कीस शादियां, वहां से ये बच्चे आए हुए हैं। और एक साथ संगत पूरा ख्याल रखना, आराम करना है, रहना करना आश्रम में, रोड के ऊपर नहीं जाना, ये आपसे गुजारिश। और जाना सुबह जाएं क्योंकि रात भी काफ़ी होगी, अगर मौसम ठीक रहा तो आसपास थोड़ा दूर जाने वाले जा सकते हैं, आ, लेकिन सेवादार भाई की शिफ्ट बदलते हैं तो उसके अकॉर्डिंग। सो ये पूरा ध्यान रखिएगा सारे, और बाहर नहीं, आश्रम के अंदर ही आप खाने पाने का सब सामान यहाँ रखा हुआ है, रोड के ऊपर बिल्कुल नहीं जाना, ये पूरा ध्यान देना है। यहाँ अंदर घूम सकते हो, बहुत बड़ा आश्रम है।
हाँ, नंबर नंबर ढूंढ रहे हैं, मिल गया आठ नंबर। अभी आवाज आई थी, आठ नंबर बहन कहाँ है? हाँ करो भाई करो, देखो क्योंकि हाँ ऐसे लाइन बना लो पूरी, देख लो जैसे अच्छे से। आप पूरी दुनिया देख रही है आपको, अगर ये दिखाएंगे महापुरुष हमारे जी। तो ये वो बच्चे हैं जो आज, इनकी रीत पहले बड़ी अलग हुआ करती थी, शादियां भाग जाया करती, फिर शादियां बच्चे होने के बाद भी हुआ करती थी जब हम गए थे। तो आज देखो ये सभ्य समाज की तरह पूरा बढ़िया तरीके से शादियां करती हैं और वापस आ गए हैं मुख्य धारा में, पढ़ लिख गए हैं बच्चे हमारे, वहाँ स्कूल हैं, वहाँ बहुत बच्चे पढ़ रहे हैं। तो हॉस्टल में हमें लगता है तीन चार सौ बच्चा वहाँ रहता था जब हमें बताया गया था। अब तो किसी ने नहीं बात करी, हम पूछा तो था एक दिन, शायद इतने बच्चे वहाँ पे अब भी होंगे। तो कई बच्चे तो आर्चरी में, तीरंदाजी में नेशनल तक पहुँच गए हैं, ये बताया गया था, स्टेट पार कर गए, तो बड़ी बात है। जो पेशा कभी लूट के लिए यूज़ किया जाता, आज उससे देश को गर्व करवा रहे हैं ये हमारे बच्चे। बहुत आशीर्वाद। हाँ जी, हो गया, चेक कर लो, हो गया तो फिर आप लोग साइड पे हो जाओ। हाँ बच्चों, अब जैसी म्यूजिक चलेगा तो पहले बेटी हार डालेगी, थे डालना है बेटा, पहले बेटी, जैसी म्यूजिक चलेगा। हाँ जी, हाँ डालो बेटा हार, पहले बेटी। हुले मोले गिलो चिलो हुलो हुलो सतियों वाला गुरु हमें मिला, हुले मोले गिलो चिलो हुलो। जी बेटा, आशीर्वाद आशीर्वाद आशीर्वाद। जी बच्चों, आ, अपनी अपनी जगह बैठ जाओ बेटा। हाँ जी, आशीर्वाद सेवादार ले चले, इनको बिठाएं बेटा। बहुत आशीर्वाद, कोई नहीं, नारा लगा लेने दो। ये हमारे बेटे बेटियां हैं, आशीर्वाद। इनको ब्लाकों वाले निशानी भी देते हैं जब ये जाते हैं, अलग अलग ब्लाकों के लोग सेवादार जी। तो आप बैठ जाओ बेटा वहाँ जाके अपने वहाँ जगहों पे। यहाँ से बेटियाँ उधर से आई हैं, भाई इधर से, तो बैठ जाएं चल के वहाँ।
आशीर्वाद बेटा जी, आशीर्वाद। और बेपरवाह मस्ताना जी महाराज की खुशी में डेप्थ कैंपेन के तहत नए जीवों को बुराइयां छुड़ाने के लिए, राम नाम से जोड़ने के लिए ई एस एम बेटियां में बेटे पंद्रह बसें, शाही बेटियां एक बस, खड़े होते जाएं। M S G I T wing पंद्रह बसें, एक्स स्टूडेंट गर्ल विंग अलग अलग जगहों पे सात बसें, न्यूजीलैंड सत्रह बसें ऑनलाइन बैठे हैं जी। हॉस्पिटल स्टाफ है डॉक्टर ग्यारह, नंदलाल व मीरा देवी दुबई से सात, रणदीप कौर कनाडा से एक, प्रीति कनाडा से छः, कमलजीत कौर पंद्रह हज़ार रुपये बैंक में जमा करवा चुके हैं, राजप्रीत सोलह हज़ार करा चुके हैं, सुखजीत कौर पचपन हज़ार पाँच सौ पचपन और मेहराना बला की बच्चियाँ पंद्रह हज़ार सात सौ सत्तर रुपये जमा करवा चुके हैं जी। तीन सबको बहुत बहुत आशीर्वाद, मालिक घरों में खुशियाँ दे दिया मेरे रहमत से नवाजे और आपका जो निशाना सेवा का सुमरण का मालिक ओढ़ निभाए और जल्द से जल्द सबकी जायज मांग जल्द से जल्द पूरी करे। सतगुरु राम नारा लगा के बैठ जाएं, बहुत आशीर्वाद। हाँ बैठ जाएं, बाद में प्रसाद ले लेना बेटा, आशीर्वाद। तो अब एक भजन आपको सुनाते हैं, उसके बाद उस दूसरे भजन को लॉन्च करेंगे। हाँ जी रेडी हैं? साजी कहाँ बैठे? अच्छा पीछे बैठे, ठीक है। तो ये डांस का है, Spanish remix variation four two one, G sharp minor, four check. First line hook line, ठीक है, ओके जी। क्या कह रहे हो बच्चों? टेबल। तो ये भंडारे का भजन आप सुनेंगे, उसके बाद फिर वो भजन लॉन्च करेंगे। उसका अगर लिंक जो है यूट्यूब का चैनल चल रहा है और इंस्टाग्राम पे दोनों पे डाल दें लिंक, ताकि जूम पे भी डाल सकते हैं लिंक, तो अगर पॉसिबल है ना। कैमरे से चला जाएगा, कैमरे के आगे कागज कर दो चला गया लिंक, जिससे वो खोल के उसको चला सके।
है बेटा? हाँ, लॉन्च के बाद, लॉन्च के बाद। पर वो अगर पहले भी कर दें तो भी कोई हर्ज नहीं, वो तैयार रहेंगे कि हमने खोलना है जी, तो कोई ऐसी बात नहीं है। तो शुरू करते हैं। आज जो साईं जी के अवतार महीने का भजन है। One two three four start. आया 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 शाह मस्तान जी हजूर नी, आया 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 शाह सतनाम जी हजूर नी, दोना जहाना दा चेहरे ते ओदे नूर नी, दोना जहाना दा चेहरे ते ओदे नूर नी, आया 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 शाह सतनाम जी हजूर नी, आया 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 शाह मस्तान जी हजूर नी, आया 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 शाह सतनाम जी हजूर नी, दोना जहाना दे चेहरे ते ओदे नूर नी, दोनों जहां का चेहरे पे उसके नूर नी, आया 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 शाह मस्तान जी हजूर नी, आया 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 शाह सतनाम जी हजूर नी। मून लाइट भी सनलाइट भी फीकी पड़ती है मेरे साईं के नूर आगे। मून लाइट भी सनलाइट भी फीकी पड़ती है रे मेरे साईं के नूर आगे। दर्श से उसके भरे रूह में सरूर नी, दर्श से भरे उसके रूह में सरूर नी। आया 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 सतनाम दी हजूर नी, आया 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 सतनाम दी हजूर नी। सैया मेरे सैया मेरे जावां मैं तां बलिहारे तेरे, सैया मेरे सैया मेरे जावां मैं तां बलिहारे तेरे। ट्रिलियन हार्ट में ट्रिलियन सोल में अड्डा पक्का है जी मेरे सोने सतगुरु दा। ट्रिलियन हार्ट में ट्रिलियन सोल में अड्डा पक्का है नी मेरे सोने सतगुरु का। उसको देख जाके रब पाने का फितूर नी है, उसको देख जाके उसे पाने का फितूर नी। आया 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 शाह मस्ताना जी हजूर नी, आया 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 साईं दाता जी हजूर नी, आया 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 शाह मस्तान जी हजूर नी, आया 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 शाह मस्तान जी हजूर नी, आया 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 शाह सतनाम जी हजूर नी, आया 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 शाह मस्तान जी हजूर नी।
आइज उनके अंदर हैप्पीनेस का समुंदर रहता सदा ठाठा मारता। आइज उनके अंदर हैप्पीनेस का समुंदर रहता सदा नहीं ओ ठाठे मारता। हे आंखों से मिला के आंखें लेना मैं जरूर नहीं, है आंखें से आंखें मिला के लेना जरूर नहीं। आया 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 जो मस्ताना जी हजूर नहीं, आया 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 जो सतनाम जी हजूर नहीं। है दोनों जहां का उसके चेहरे पे नूर नहीं, दोनों जहां का उसके चेहरे पे नूर नहीं। आया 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 जी हजूर नहीं।
।
कहे मित खाक को सतनाम दात जी, दोनों जहां में बना ली रे सदा अपनी। कहे मित खाक को सतनाम दात जी, दोनों जहां में बना ली सदा मुझे अपनी। इश्क के रंग का आया है शहूर नी, है इश्क के रंग का जीने के ढंग का, जीने के ढंग का आया है शहूर नी। आया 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 जा मस्ताना जी हजूर नी, आया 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 जा सतनाम जी हजूर नी, आया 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 जा सतनाम जी हजूर। दोनों जहां का उसके चेहरे पे नूर नी, दोनों जहां का उसके चेहरे पे नूर नी। आया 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 मस्ताना जी हजूर नी, आया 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 सतनाम जी हजूर नी, आया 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 मस्ताना जी हजूर नी, आया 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 सतनाम जी हजूर नी, आया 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 सतनाम जी हजूर नी, आया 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 मस्ताना जी हजूर नी, आया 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 सतनाम जी हजूर नी, आया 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 मस्ताना जी हजूर नी। दोनों जहां का उसके चेहरे में नूर नी, दोनों जहां का उसके चेहरे में नूर नी। आया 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 मस्ताना जी हजूर नी, आया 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 मस्ताना जी हजूर नी, आया आया मस्ताना जी हजूर नी, आया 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 मस्ताना जी हजूर, आया आया मस्ताना जी हजूर नी, आया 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 मस्ताना जी हजूर, आया आया मस्ताना जी हजूर, आया मस्ताना जी हजूर नी, आया मस्ताना जी मस्ताना जी मस्ताना जी मस्ताना जी मस्ताना मस्ताना जी मस्ताना जी मस्ताना जी हजूर नी। मस्ताना जी जी तो बैठ जाइए, सब लोग बैठ जाएं, बैठ जाएं। तो अब जी तो उस भजन की चर्चा है, तो पहले लॉन्च करवाएंगे या पहले लिंक भेजेंगे? लिंक पहले लॉन्च करवाएंगे, ले आओ। तो जितना भी लाइव देख रहे हैं आप लोग, आप अपने फ़ोन तैयार रखना, क्योंकि वो लिंक आएगा तो उससे ही वो चलेगा, अब लाइव में नहीं। तो जो लाइव पे बैठे हैं स्पेशली उनके लिए, अब सेवादार तो यहाँ बैठे हैं, सेवा करते हैं, यहाँ दिन रात लगे हुए हैं, पर जो लाइव हैं उनके लिए लिंक जरूरी होगा। तो अभी लॉन्च करते हैं। ऐसे ना कर भाई, स्पीकर बड़ा <laughs> कर ले, चेक कर ले, चेक करना तो कर ले जी। तो अभी वो लगे हुए हैं, अभी शुरू करने ही जा रहे हैं। तो प्यारी साध संगत जियो, आपको जैसे आज दिए का बताया हम कि दिए जला करेंगे और ये जलाने हैं, तो ये वही समय की याद होगी जो गुरुकुल में किया जाता था, पुरातन समय में हमारी संस्कृति में होता था। आप गर्व करना जब दिया लगाओगे कि हाँ मैं अपनी संस्कृति को जिंदा रख रहा हूँ। एक तरह से ये यज्ञ होगा जो घर में ही होगा। तो उसके सामने राम का नाम लेना, अल्लाह ओम हरि गॉड खुदा परमात्मा को याद करना, तो वो भी एक अलग आपकी एनर्जी आएगी, एक अलग खुशी आएगी। और दूसरा जो है वो आपने सुन ही लिया है, उपवास व्रत तो सारे ही रखते हैं, पर डिजिटल व्रत तो, तो पहली बार रखा रहे हैं। सो व्रत आपने बहुत देखे होंगे, उपवास बहुत देखे होंगे, लेकिन ये अपनी तरह का अलग उपवास है और आज के बच्चों के लिए बेहद जरूरी है। है जी बिल्कुल जी, बिल्कुल बिल्कुल। बच्चे कह रहे घैंट है, बिल्कुल घैंट है जी। <laughs> ले आओ जी, रखो। कहाँ से?
जी तो बच्चों हो गया है और ये लिंक वहाँ दिखा दें, हमारी तरफ से हमने लॉन्च कर दिया है। तो ये लिंक हाँ वो आ गया है सामने, आप लिंक चेक कर लीजिए। जागो दुनिया दे लोको, full song releasing shortly. Shortly क्या, अब तो हो ही गया रिलीज, अब शॉर्टली लिखने की क्या जरूरत थी। हम अंग्रेज है जी, क्या पता इसका कुछ और ना निकलता हो, हमें तो लगता नहीं शॉर्टली लिखने की जरूरत है, जब हो ही गया लॉन्च। चलो अपना शॉर्टली वापस कर लेना। तो लिंक आपको भेज दिया है, आप शुरू कर लेना। तो सारी साध संगत जो लाइव है खास करके उनको बहुत बहुत आशीर्वाद। अब आप अपने देखने में लग जाओ सॉन्ग वगैरह, सॉन्ग लॉन्च हो गया है, आप देख सकते हो बेटा। तो सबको मालिक खुशियां दे। साईं जी के अवतार महीने की दिन की भंडारे की बहुत बहुत बधाइयाँ और भंडारों की खुशियां मालिक दे समुद्रों के रूप में। सबको बहुत बहुत आशीर्वाद, आशीर्वाद, आशीर्वाद।